नमस्ते भाई, कैसे हैं आप लोग? कमेंट में बता देना। अब काम की बात करते हैं। देखिए अर्थमेटिक में कुछ ऐसे चैप्टर हैं जैसे कि इलेक्शन हो गया, इंस्टॉलमेंट हो गया, रेस वाला सवाल हो गया, ट्रू डिस्काउंट वाला सवाल हो गया। बच्चे बड़े परेशान रहते हैं और मतलब वो रट लेते हैं कि ऐसे आएगा तो ऐसे कर लेंगे, ऐसे आएगा तो ऐसे कर लेंगे, पीछे का कारण किसी को नहीं पता। तो मैं आपकी अब ये वाली प्रॉब्लम भी दूर करने वाला हूं। भाई मैंने आपको कैरियर एप्लीकेशन पे कंसेप्ट भी पढ़ाए हैं, यूट्यूब पे हम प्रैक्टिस भी करवाते हैं, लेकिन ये जो छोटी छोटी चीजें होती हैं जो बच्चों को परेशान करती हैं उसका निवारण मैं बहुत बढ़िया तरीके से करता हूं। तो इसी सीरीज में इंस्टॉलमेंट, कंपाउंड इंटरेस्ट की भी और सिंपल इंटरेस्ट की भी पूरी कंसेप्ट के साथ एक लॉन्ग वीडियो मैं इस चैनल पे अपलोड करवा कर रहा हूं। और इसमें केवल मैंने आपको रटवाया नहीं कि ऐसे आए तो ऐसे कर लेना, मैंने आपको कारण बताया कि इंस्टॉलमेंट क्यों निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, कैसे काम चलता है और उसका आप अपनी डेली लाइफ में भी इस्तेमाल कर पाओगे। ठीक है ना। कंसेप्ट के साथ मैंने समझाया है कम से कम कैलकुलेशन में, रेशियो मेथड से, परसेंटेज मेथड से। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और मैं आपको फिर गारंटी देता हूं कि इंस्टॉलमेंट का कोई भी ऐसा सवाल नहीं होगा जिसको आप खुद से ना कर पाओगे। ठीक है भाई, बस आपको एक काम करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देखना है। ठीक, ये जो हमारी बुक है कंसेप्ट किंग की मेरे दोस्तों, इसमें भी मैंने इस इंस्टॉलमेंट के सारे कंसेप्ट को थ्योरी के साथ और एग्जाम्पल के साथ जो मैंने लिखवाया हुआ है। दूसरी बात, मैंने कोई फॉर्मूला नहीं रटवाया आपको, इंस्टॉलमेंट निकालने के लिए कोई फॉर्मूला रटने की कोई जरूरत नहीं है, कंसेप्ट से आपको समझना है। ठीक है भाई, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस चैप्टर में कभी भी कोई दिक्कत आएगी नहीं, बस आप शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देखिएगा। और मैंने हर एक टाइप के सवाल को यहां पे इंक्लूड करने की कोशिश करी है और लेटेस्ट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी हमने यहां पर आपको प्रैक्टिस करवाए हैं। ठीक है भाई, चलिए ये वीडियो को, को देखने के बाद आपको कितना फायदा पहुंचा वो आप मुझे कमेंट में जरूर बताएंगे बाद में। इंस्टॉलमेंट पे मैंने एक ही शीट बनाई है और 22 सवाल हैं, 22 क्वेश्चन है मेरे दोस्तों कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट की इंस्टॉलमेंट में। और पेपर में सवाल मेरे दोस्तों कैलकुलेटिव आ जाते हैं, बच्चों को तकलीफ होती है। तो पहले मेरे दोस्तों मैं आपको समझाऊंगा कि इंस्टॉलमेंट काम कैसे करता है, क्या होता है इंस्टॉलमेंट का मतलब। प्यार से समझिएगा मेरे दोस्तों, प्यार से, बहुत प्रेम भाव से मैं आपको समझाऊंगा। जैसे सवाल, सारे सवाल बन रहे हैं जी मेरे दोस्तों कि इंस्टॉलमेंट का मतलब होता क्या है मेरे प्यारे भाई, इंस्टॉलमेंट का। तो मेरे प्यारे भाई ये बताओ, ध्यान से सुनेगा मेरे प्यारे भाई, ये बताइएगा कि जैसे सपोज एक आदमी ने पच्चीस हजार रुपए उधार लिए, एक आदमी ने मेरे दोस्तों उधार लिए पच्चीस हजार रुपए, क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ले लेने दो, पच्चीस हजार रुपए तो ले ला बेचारा, पच्चीस हजार रुपए उधार ले लीजिए, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत है? या चालीस हजार रुपए कर लेते हैं, फोर्टी थाउजेंड रुपीज, चालीस हजार रुपए मेरे दोस्तों आपसे उधार लिए। नहीं, कैलकुलेशन ज्यादा हो जाएगी, डाटा भी तो आसान रखना है।
जी सिंपल ही रखता हूं मेरे दोस्तों, मैंने आ, आपने मुझसे जो है दस हजार रुपये, बीस हजार रुपये उधार लिए। कितने रुपए? बीस हजार रुपए उधार लिए, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज उधार लिए। पहले आप कंसेप्ट समझो, आधे बच्चों को इंस्टॉलमेंट का मतलब ही नहीं पता कि इंस्टॉलमेंट क्या होती है, ठीक है ना। अब मेरी बात को ध्यान सुनेगा, अगर आज मुझसे इंस्टॉलमेंट नहीं समझ पाए आप लोग तो जिंदगी में आपको कभी दोबारा मौका नहीं मिलेगा कि आपको इंस्टॉलमेंट कोई समझाए और आप इंस्टॉलमेंट कैलकुलेट करना सीख पाओ। सरकारी नौकरी लगने के बाद आप में से सारे लोग लोन जरूर लोगे बैंक से, चाहे गाड़ी खरीदने के लिए, चाहे घर खरीदने के लिए, या अपने एजुकेशन लोन उतारने के लिए, घर बनवाने के लिए, है भाई। और उस लोन में लगता है इंस्टॉलमेंट, और वो इंस्टॉलमेंट ही आपको ढंग से समझना है कि होता क्या है। तो प्यार से समझिएगा, पहले मैं आपको इंस्टॉलमेंट का कंसेप्ट समझाऊंगा, पहले मैं कंपाउंड इंटरेस्ट की इंस्टॉलमेंट समझाऊंगा, वो इजी है कैलकुलेट करना। सिंपल इंटरेस्ट की इंस्टॉलमेंट में थोड़ी कंफ्यूजन है, उसको बाद में समझेंगे। पहले CI की इंस्टॉलमेंट समझते हैं कि इंस्टॉलमेंट कैलकुलेट कैसे की जाती है। जैसे भाई मेरे दोस्तों, मैंने आपसे मेरे प्यारे भाई कितने रुपए उधार लिए? बीस हजार रुपए उधार लिए, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। आप बोलोगे हाँ जी सर मैं आपको दे दूंगा उधार बीस हजार रुपए, कोई दिक्कत नहीं है सर, आप जितना मर्जी चाहे वो ले लो। तो मैं ठीक है, लेकिन मैंने आपसे बोला कि मैं आपसे ब्याज लूंगा। कितना ब्याज लूंगा? दस परसेंट पर एनम का ब्याज लूंगा, जो कि एनुअली कंपाउंड होगा, एनुअली कंपाउंड। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, एनुअली कंपाउंड। कितना होगा मेरे दोस्तों? एनुअली कंपाउंड होगा, यस और नो? आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल सही, एनुअली कंपाउंड होगा। फिर मैं आपसे कहता हूं कि भाई मैं आपको पैसा जो उधार दूंगा केवल तीन साल के लिए उधार दूंगा, थ्री इयर्स के लिए। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो मेरे प्यारे भाई आप मेरी बात को समझिएगा जो मैं आपको समझाना चाहता हूं। मैंने आपको बीस हजार रुपये उधार दिए, आपने बोला कि सर बिल्कुल दे दो, दस परसेंट का आप मुझसे चक्रवृद्धि ब्याज लेना, तीन साल बाद आपको पैसा लौट-, लौटा लूंगा। तो सिंपल जिंदगी क्या है, अगर आप मुझे तीन साल बाद पैसा लौटाने आओगे तो आप मुझे बताओ कि आपको अपना कर्जा खत्म करने के लिए कितना पैसा चुकाना पड़ेगा। आपको अपना कर्जा खत्म करने के लिए बच्चों कितना पैसा चुकाना पड़ेगा, जवाब दीजिएगा, करो, ये मुझे बताइएगा। भाई मैंने आपको बीस हजार रुपये उधार लिए, ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर कोई दिक्कत नहीं, ले लेने दो। ब्याज की दर दस परसेंट पर एनम का कंपाउंड इंटरेस्ट है, तीन साल के लिए उधार दिया। अगर आप कर्जा वन टाइम में सेटल करना चाहते हो तो तीन साल बाद आपको अपना कर्जा खत्म करने के लिए मुझे कितना पैसा चुकाना पड़ेगा तीन साल बाद, बताइए बच्चों।
तो प्यारे स्टूडेंट ध्यान से समझिएगा कि सर अगर ब्याज की दर 10% है तो एक साल में 10% ब्याज है, तीन साल में होगा दस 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 का सक्सेसिव 33.1% ब्याज होगा, 33.1% ब्याज होगा। हमने सर आपसे बीस हजार रुपए उधार लिया था, बीस हजार रुपए का 33.1% कितना होता है, तो परसेंटेज से दो जीरो कट जाएगा, दशमलव से एक जीरो कट जाएगा, 6620, तो छियासठ सौ बीस रुपए आपके ऊपर चढ़ गया ब्याज, छियासठ सौ बीस रुपए। तो बीस हजार मैंने आपसे उधार लिया, आपने मुझसे छियासठ सौ बीस रुपए आपके ऊपर ब्याज चढ़ गया, तो आपको कितना पैसा चुकाना होगा, छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए आपको कर्जा खत्म करना होगा, छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए देने पड़ेंगे आपको अगर अपना कर्जा उतारना है तो। छब्बीस हजार छह सौ दस नहीं बेटा, छब्बीस हजार छह सौ इतनी दूनी छियासठ आएगा ना, हाँ छब्बीस हजार छह सौ बीस आएगा मेरे दोस्त। क्यों गलती कर रहे हैं भाई, बीस हजार तो आपका प्रिंसिपल ही उधार लिया, छह हजार छह सौ बीस रुपए ब्याज हो जाएगा। तो अगर आपको अपना कर्जा खत्म करना है तो छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए स्टूडेंट्स आपको चुकाने पड़ेंगे। आप बोलोगे हाँ जी सर, हम आपकी बात को अच्छी तरीके से समझ गए, यहां तक तो किसी कोई दिक्कत नहीं। यह है मेरे दोस्तों सिंपल जिंदगी जो आ, जो नॉर्मल है, जो मैं आपको बता चुका हूं कि अगर आपने बीस हजार रुपये उधार लिया है, हाँ एक ही शीट है, बाईस सवाल में खत्म हो जाएगा, बस पेशेंस से पढ़िएगा। किसी भी बच्चे को इंस्टॉलमेंट होता क्या है पता ही नहीं होता, बस वो रट लेते हैं और रटी रटाई चीजें दिक्कत करती हैं। दस परसेंट का ब्याज की दर है, तीन साल बाद अगर आप कर्जा खत्म करना चाहोगे तो आपको अपना कर्जा खत्म करने के लिए कितना पैसा चुकाना पड़ेगा। तो जो पैसा आप कर्जा खत्म करने के लिए देते हो उसे हम बोलते हैं ड्यू डेप्ट। ड्यू डेप्ट हिंदी में हम लोग इसे कहते हैं बकाया कर्ज। ड्यू डेप्ट हिंदी में हम इसको कहते हैं मेरे दोस्तों छब्बीस हजार छह सौ बीस बकाया कर्ज। आप बोलोगे हाँ जी सर मैं आपकी बात को समझ गया। होता क्या है कि जब भी आप किसी बैंक में जाओगे बीस हजार रुपए का ब्याज लेने, बीस हजार रुपए उधार लेने, बीस हजार रुपए का लोन कर्जा लेने, तो बैंक आपसे पहले बोल देगा भाई साहब तीन साल बाद तुम्हें कर्जा चुकाना है, ब्याज की दर रहेगी दस परसेंट पर एनम। तो बैंक आपको छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए का बिल देता है। बैंक आपसे ही नहीं कहता कि आपने बीस हजार रुपए कर्जा लिया है, बैंक ये कहता भाई साहब तीन साल बाद ये लो बिल, छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए आपको चुकाने, चुका देना। तो जो कर्जा आपने कर्जा लिया था बीस हजार रुपए, लेकिन तीन साल बाद चुकाना कितना है, जो आपके माथे पे कर्जा है छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए, इसको हम बोलते हैं ड्यू डेप्ट। तो आपको फर्क समझ में आया, उधार ली गई राशि में ड्यू डेप्ट में फर्क समझ में आया क्या होता है। कर्जा आपने बीस हजार का लिया है, ब्याज की दर है दस परसेंट, तीन साल बाद आप चुकाना, तो तीन साल बाद जो आपको पैसा पे करना पड़ेगा अपना कर्जा खत्म करने के लिए, उसको हम ड्यू डेप्ट कहते हैं, बकाया कर्ज। ठीक है, ठीक है भाई, छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए। अब जैसे बैंक वाले ने बोला कि भाई साहब आपको छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए चुकाने होंगे, आपके दिल की धड़कन बढ़ गई, आप रोने लगे, भाई मैं इतना पैसा एक बार में नहीं दे दूं, दे दे पाऊंगा, मैनेजर साहब एक काम करो, आप ना मुझसे थोड़ा थोड़ा पैसा करके लेते रहना। बीस हजार रुपए आप बैंक में जाओगे उधार लेने के लिए, बैंक वाला बोलेगा ले ले बेटा कोई दिक्कत नहीं, ब्याज की दर लगेगी दस परसेंट पर एनम कंपाउंड इंटरेस्ट, तीन साल बाद तुम्हें कर्जा चुकाना है तो तीन साल बाद जो अमाउंट हो जाएगा वो छब्बीस हजार छह सौ बीस होगा। ये जो अमाउंट है इसी को हम कहते हैं ड्यू डेप्ट, बकाया कर्ज, जो पैसा आपको तीन साल बाद चुकाना है। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर। आप बोलोगे मैं पैसा एक साथ पे नहीं कर पाऊंगा, थोड़ा थोड़ा करके पे करूंगा, आप ना एक काम करो मेरी किस्तें बांधो। कितनी किस्तें बांधो आप? मेरी तीन इक्वल इंस्टॉलमेंट बांध दो, मैं हर साल के एंड में थोड़ा थोड़ा पैसा करके जमा करता रहूंगा, तीन किस्तों में आपको मैं चुका दूंगा। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। तो बैंक वाले ने आपकी तीन किस्तें बांध दी, तो बैंक वाला आपसे क्या कहेगा, आप जैसा कोई अनपढ़ आदमी, पढ़ा लिखा अनपढ़ आप पहुंच जाए मेरे दोस्त, ठीक है भाई, तो बैंक वाला कैसे बेवकूफ बनाता है, भाई तेरा कर्जा है छब्बीस हजार छह सौ बीस, तीन किस्तों में तुझे चुकाना है, तो हर किस्त बताओ कितने रुपए की होगी, तो वो कहेगा बैंक वाला छब्बीस हजार छह सौ बीस बटे तीन रुपए की होगी, हर किस्त इतने रुपए की होगी, जा इतने पैसे तू मुझे हर साल देता रहना। तीन अट्ठे चौबीस, एकम तीन पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस और दो, तीन अट्ठे चौबीस, तीन सत्ते इक्कीस, तीन तेरह, इतने रुपए की अप्रोक्स आप मुझे हर साल किस्त देते रहना। आप खुश हो घर के वजह, हाँ अब मुझे हर साल आठ हजार आठ सौ तिहत्तर रुपए की किस्त देनी है, तीन साल में कर्जा है भाई मेरा चुक जाएगा। क्या ये सही किया मैंने? नहीं, ये गलत है। ये बहुत बड़ा फ्रॉड है जो गांव के लोकल बनिए करते हैं, गांव के भोले भाले लोगों के साथ। कभी भी किस्त ऐसे कैलकुलेट नहीं होती, ये बहुत बड़ा फ्रॉड और स्कैम है, ऐसे नहीं होता। ठीक है भाई, किस्त में आपको पैसा आठ हजार आठ सौ तिहत्तर नहीं देना पड़ेगा, इससे थोड़ा सा कम देना पड़ेगा। वो बताऊंगा कैसे, ध्यान से सुनेगा। एक साथ पैसा पे करने से बेटर होता है कि पैसा जो है आपका जो कर्जा है वो किस्तों में दे दिया, दिया जाए। सुनो, आपने तीन इक्वल ईयरली इंस्टॉलमेंट बदवा ली, ये फ्रॉड नंबर वन है जो होता है। सेकंड फ्रॉड, जब भी आप बैंक से कर्जा लेने जाओगे, बैंक से मेरे दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, या लाला जी के पास जाओगे, आप बीस हजार रुपए का कर्जा लोगे, लाला जी बोलेंगे दस परसेंट का कंपाउंड इंटरेस्ट लूंगा, तीन साल बाद ये होगा ब्याज छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए। ठीक, लाला जी बोलेंगे भैया किस्त में देना है, चल ले एक किस्त इतने की हो जाएगी, छब्बीस हजार छह सौ बीस को तीन से बाद दे दो, आठ हजार आठ सौ तिहत्तर, एक किस्त इतने रुपए की हो जाएगी, हो जाएगी ना, तीन, तीन किस्तों में देना, ले एक किस्त में पहले रख लेता हूं। तो क्या करेंगे लाला जी कि भाई बीस हजार रुपए आपने कर्जा लिया है, एक किस्त पहले ही काट के आपको पैसा देंगे, ले तुझे एक किस्त मैंने पहले काट ली, जा बाकी का पैसा ले जा। ये भी सेकंड नंबर का फ्रॉड है। ऐसा नहीं होता। जब भी आप बैंक से कर्जा लेते हैं तो किस्त इंस्टेंट पे नहीं की जाती। किस्त, किस्त जो है वो हमेशा एक साल के बाद या जो भी आप टाइम डिसाइड करते हो, यहां पे आप किस्त कैसी डिसाइड कर रहे हो, ईयरली इंस्टॉलमेंट बनवा रहे हो, ईयरली पहली किस्त एक साल के बाद दी जाएगी। क्लियर? दो कंसेप्ट आपको समझ में आए कि अगर आज आपने कर्जा लिया है साल 2023 की शुरुआत में, तो जो पहली किस्त जाएगी वो साल 2024 की शुरुआत में जाएगी। मेरे दोस्तों ये बात समझ में आई, क्लियर और नॉट? दो कंसेप्ट यहां पे पता होने चाहिए, और ये अनपढ़ लोगों को तो क्या, पढ़े लिखे लोगों को भी नहीं पता होता, ठीक है ना? समझ में आया? तो आज अगर आपने कर्जा लिया है तो कोई भी किस्त आपको इंस्टेंट नहीं पे करनी होती। आप पहले ही डिसाइड कर लेते हो कि भाई मैं वार्षिक किस्त बनवाना चाहता हूं, वार्षिक पैसा जमा करूंगा थोड़ा थोड़ा करके। किस्त क्या है, किस्त का क्या मतलब है मेरे प्यारे भाई, कि आप थोड़ा थोड़ा पैसा करके जमा करते हो, तो उसी थोड़े थोड़े पैसे को हम किस्त दे कहते हैं। तो पहली किस्त तुरंत नहीं दी जाती, आप वार्षिक किस्त बनवा रहे हो तो आज आपने अगर साल 2023 की शुरुआत में कर्जा लिया है तो उसके एक साल बाद यानी कि 2024 की शुरुआत में पहली किस्त दी जाएगी। अगली किस्त दी जाएगी मेरे दोस्तों फिर 2025 की शुरुआत में, फिर अगली किस्त दी जाएगी 2026 की शुरुआत में। जैसे ही आप आखिरी किस्त पे करते हो, आखिरी, उसी क्षण उसी पल आपका कर्जा खत्म हो जाता है। ध्यान से सुनिएगा, ये तीसरा फ्रॉड है मेरे प्यारे भाई जो लोगों के द्वारा किया जाता है। जब भी किसी लोन की स्कीम में आप आखिरी किस्त जमा करते हो कि भाई ये ले आखिरी किस्त, उसी पल आपका कर्जा खत्म हो जाता है। यस और नो? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आई। कोई तकलीफ? यस और नो? आप बोलोगे जी बहुत सही, कोई तकलीफ नहीं है। तो मेरे दोस्तों ये बात सभी बच्चों को समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आ गई है, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है, ठीक है ना। तो आप एक साल के बाद, आज आपने कर्जा लिया, एक साल के बाद थोड़ा पैसा जमा कर दोगे, उसके एक साल के बाद थोड़ा पैसा जमा कर दोगे, और उसके एक साल के बाद तीसरी किस्त जमा करके आप अपना कर्जा खत्म कर लोगे। ये बात सभी बच्चों को समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर ये बात हम सभी स्टूडेंट को अच्छी तरीके से समझ में आ गई है ना। अब मेरे प्यारे भी मैं आपको समझाना चाहता हूं कि होगा क्या, प्यार से समझिएगा मेरे दोस्तों, बहुत ही प्रेम भाव से मैं आपको समझाऊंगा। अगर सिंपल कहानी की बात करते तो सिंपल कहानी ये होती कि बीस हजार रुपए आपने मुझे उधार लिया है तो तीन साल बाद छब्बीस हजार छह सौ बीस चुका देना, ये आपका सिंपल जिंदगी है। मेंटोस जिंदगी की आप हर साल के एंड में थोड़ा थोड़ा पैसा करके जमा करोगे। वो कितना पैसा जमा आपको करना चाहिए, आपको कितना पैसा जमा करना चाहिए कि आपका कर्जा खत्म हो जाए, यानी कि ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या होगी, ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या होगी, वो मैं आपसे पूछ रहा हूं।
देखो ब्याज की दर कितनी है, दस परसेंट। दस परसेंट ब्याज की दर है, दस परसेंट का मतलब है एक बटे दस। आप बोलोगे हाँ जी सर एक बटे दस। अगर ब्याज की दर एक बटे दस है तो एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होगा, एक साल का दस से ग्यारह। दो साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होगा, दो साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा दस स्क्वायर रेशियो ग्यारह स्क्वायर सौ रेशियो एक सौ इक्कीस। तीन साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होगा, हजार रेशियो ग्यारह का क्यूब तेरह सौ इकतीस। तीन साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर ये होगा। मल्टीप्लाइंग फैक्टर का क्या मतलब है? मल्टीप्लाइंग फैक्टर का मतलब ये कि अगर आज मैंने दस रुपए उधार लिए, दस रुपए, तो एक साल बाद ग्यारह चुकाने होंगे, ग्यारह। ये मतलब है। आप बोलोगे हाँ जी सर, अगर आज मैंने दस रुपए उधार लिए तो एक साल बाद ग्यारह चुकाने होंगे। अगर आज मैंने, मेरे प्यारे भाई ध्यान सुनेगा, सौ रुपए उधार लिए, सौ रुपए, तो दो साल बाद एक सौ इक्कीस मुझे चुकाने होंगे, कर्जा अगर खत्म करना है। अगर आज मैंने मेरे प्यारे भाई हजार रुपए उधार लिए, वन थाउजेंड, तो तीन साल बाद मुझे तेरह सौ इकतीस चुकाने होंगे अगर मुझे अपना कर्जा खत्म करना है, तेरह सौ इकतीस चुकाने होंगे अगर अपना कर्जे को खत्म करना है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही है आपने बात कही, बहुत अच्छी बात आपने हमको समझाई। अगर आज मुझे हजार रुपए कर्जा लिया है तो तीन साल बाद तेरह सौ इकतीस चुकाना होगा क्योंकि ब्याज की दर दस परसेंट है। तो एक साल बाद ग्यारह चुकाना होगा, एक सौ इक्कीस चुकाना होगा, तेरह सौ इकतीस। ये इंस्टॉलमेंट तो अलग अलग हो रही है, अलग अलग हो रही है ना। अभी आपको इंस्टॉलमेंट बंधवानी है, इक्वल इक्वल इंस्टॉलमेंट करनी है। अगर आज आपने दस का कर्जा लिया तो एक साल बाद ग्यारह चुकाना होगा, सौ का कर्जा लिया है दो साल बाद एक सौ इक्कीस चुकाना होगा, हजार का कर्जा लिया तीन साल बाद तेरह सौ इकतीस चुकाना होगा। ये किस्तें ग्यारह, एक सौ इक्कीस और तेरह एक सौ इकतीस की अलग अलग हो रही, इनको बराबर कर लो। तो ग्यारह, एक सौ इक्कीस और तेरह सौ इकतीस को बराबर करने के लिए तेरह सौ इकतीस बनाना होगा। तेरह सौ इकतीस बनाने के लिए मेरे प्यारे भाई यहां एक सौ इक्कीस से गुणा होगी वन ट्वेंटी वन से। आप बोलोगे हाँ जी सर, वन ट्वेंटी वन से मेरे प्यारे भाई अगर मैं गुणा करूंगा वन ट्वेंटी वन से, ये दस रेशियो ग्यारह का रेशियो है, अगर वन ट्वेंटी वन से गुणा करूंगा तो मैं ये कह सकता हूं मेरे प्यारे भाई कि अगर आज आपने बारह सौ दस का कर्जा लिया है, बारह सौ दस का, तो एक साल बाद आपको कर्जा खत्म करने के लिए तेरह सौ इकतीस चुकाना पड़ेगा। अगर आज आपने बारह सौ दस, चुपचाप सुनते रहो, बिल्कुल सुनते रहो, ठीक है ना, एंड में बोलना कि सर ये दिक्कत है। अगर आज आपने बारह सौ दस का कर्जा लिया है तो खत्म करने के लिए तेरह सौ इकतीस चुकाना होगा एक साल के बाद। एक सौ इक्कीस को भी एक सौ तेरह सौ इकतीस बनाने के लिए ग्यारह से मल्टीप्लाई करनी होगी, ग्यारह से इलेवन से मल्टीप्लाई करनी होगी। इलेवन से मल्टीप्लाई करूंगा तो हो जाएगा ग्यारह सौ। अगर आज आपने ग्यारह सौ का कर्जा लिया है तो दो साल बाद इसको क्लियर करने के लिए आपको तेरह सौ इकतीस रुपए चुकाना होगा, तेरह सौ इकतीस रुपए। तो मैंने ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू को इक्वल बना लिया मेरे दोस्तों।
अगर आज आपने हजार रुपए उधार लिया है तो तीन साल बाद आपको कर्जा खत्म करने के लिए तेरह सौ इकतीस चुकाना होगा। बात समझ में आई? आप बोलोगे जी सर, तो मैंने ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू को one three three one, one three three one same बना लिया। ये क्या है मेरे प्यारे भाई, ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू ये एक साल बाद दी है, ये मैंने दो साल बाद दी है, ये मैंने तीन साल बाद दी है। पहली जो इंस्टॉलमेंट तेरह सौ इकतीस है वो हजार बारह, बारह सौ दस रुपए के कर्जे को खत्म करेगी। जो दूसरी इंस्टॉलमेंट दो साल बाद दी है वो ग्यारह सौ रुपए के कर्जे को खत्म करेगी। तीसरी इंस्टॉलमेंट जो तीन साल बाद दी है तेरह सौ इकतीस, वो हजार रुपए के कर्जे को खत्म करेगी। तो ईच इंस्टॉलमेंट की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों, ईच इक्वल इंस्टॉलमेंट की जो वैल्यू है वो वन थ्री थ्री वन यूनिट है मेरे प्यारे भाई। आपने वन थ्री थ्री वन की एक्चुअल में तीन इंस्टॉलमेंट दी है मेरे प्यारे भाई, तीन इंस्टॉलमेंट वन थ्री थ्री वन की, वन थ्री थ्री वन की। आपने मेरे दोस्तों कर्जा जो लिया था मेरे प्यारे भाई कितना लिया था, प्लस इन तीनों का सम कितना कर्जा आपने क्लियर किया है, बारह सौ दस, ग्यारह सौ और हजार। ऐड करूंगा दस आएगा, अभी दो और एक तीन, वन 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 थ्री, तैतीस सौ दस। तैतीस सौ दस का आपने कर्जा क्लियर किया है, तैतीस सौ दस रुपए का आपने कर्जा क्लियर किया, तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस की तीन किस्तें देके। जबकि तैतीस सौ दस की वैल्यू सवाल में कितनी दे रखी है, आपने कर्जा कितना लिया, उधार कितना लिया, बीस हजार। अगर तैतीस सौ दस रुपए की वैल्यू मेरे दोस्तों बीस हजार रुपए के बराबर है, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के बराबर है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, बीस हजार बटे तैतीस सौ दस, ये एक यूनिट की वैल्यू होगी। तेरह सौ इकतीस यूनिट की वैल्यू क्या होगी, मल्टीप्लाई बाई तेरह सौ इकतीस, ये ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू आ गई, प्रत्येक किस्त की राशि आ गई। मतलब अगर आपको अपना कर्जा खत्म करना है तो एक इंस्टॉलमेंट इतने रुपए की होनी चाहिए, ना कि बटे तीन करना है। इसको जरा कैलकुलेट करो, बीस हजार डिवाइडेड बाई तैतीस सौ दस मल्टीप्लाई बाई वन थ्री थ्री one, या आया एट जीरो फोर टू रुपए अप्रोक्स। तो अप्रोक्स मेरे दोस्तों आठ हजार बयालीस रुपए की आपको किस्त पड़ी, आठ हजार बयालीस रुपए की। तो यानी कि अगर आपको अपना कर्जा खत्म करना है तो आपको किस्त केवल आठ हजार बयालीस रुपए की ही देनी पड़ेगी। मतलब मेरे दोस्तों ये बात आप सभी बच्चों को समझ में, ईच इंस्टॉलमेंट की जो वैल्यू होगी वो केवल आठ हजार बयालीस रुपए की होगी मेरे दोस्तों, आठ हजार बयालीस रुपए की, ठीक है। मतलब वो गलत है। अभी बैंक वाला आपसे ऐसे नहीं कह सकता कि भाई साहब आपके ऊपर टोटल कर्जा तीन साल बाद छब्बीस हजार छह सौ बीस है, तीन साल बाद आपका ड्यू डेप्ट बकाया कर्जी है, इसकी ये लो बटे तीन की किस्त बांध दे रहा हूं मैं आपको, तीन अट्ठे चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, तीन छह अट्ठारह और ये तीन है अभी।
तीन सत्ते इक्कीस, ये लो, ये आपकी किस्त बन गई। ये किस्त नहीं होगी, ऐसे नहीं होता भैया, आपकी किस्त केवल आठ हजार बयालीस रुपए की होगी। फायदा क्या? टाइम से पहले पैसे देने का फायदा क्या हुआ? जब आपको कुछ सहूलियत ना हो, मतलब ईच इंस्टॉलमेंट केवल आप अगर आठ हजार बयालीस, आठ हजार बयालीस, आठ हजार बयालीस हर साल के एंड में जमा करोगे मेरे प्यारे भाई, तो आपका ये जो कर्जा है उतर जाएगा बीस हजार रुपए। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि आपने आठ हजार बयालीस, आठ हजार बयालीस की तीन किस्तें दी, तो आपने बैंक वाले को टोटल कितना पैसा पे किया? आपने मेरे दोस्तों तीन दूनी छह, तीन चौक बारह, तीन अट्ठे चौबीस, आपने चौबीस हजार एक सौ छब्बीस रुपए ही बैंक को पे किया। ये पैसा आपने बैंक में जमा किया या पे किया मेरे दोस्तों चौबीस हजार एक सौ छब्बीस। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप एक साथ इकट्ठा पैसा जमा करते तो आपको तीन साल बाद छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए देना पड़ता। चुपचाप सुनते रहो मेरे प्यारे भाई, आपने थोड़ा थोड़ा पैसा करके जमा किया, हर साल आठ हजार बयालीस रुपए की किस्त जमा की, तो चौबीस हजार एक सौ छब्बीस रुपए मेरे दोस्तों आपने पे किया। मतलब जहां आपका ब्याज बीस हजार पे छह हजार छह सौ बीस रुपए का ब्याज लग रहा था पहले, वो ब्याज आपको केवल बीस हजार पे कितना देना पड़ा है, घटाओ चार हजार एक सौ छब्बीस रुपए ही ब्याज देना पड़ा। क्लियर है ना? बीस हजार रुपए का आपको कितना पे किया करना पड़ा, चौबीस हजार एक सौ छब्बीस रुपए पे करना पड़ा। ये ना जो आपने किस्त बंधवाई है ना, वो इक्वल इंस्टॉलमेंट बंधवाई है, इक्वल वार्षिक किस्त ना इक्वल है। देखो शब्द लगा इक्वल, इसलिए मैंने यहाँ पे ईच किस्त को इक्वल बनाया। ध्यान सुनो, अगर ब्याज की दर दस परसेंट है तो एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा दस से ग्यारह, दो साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा बच्चों सौ से एक सौ इक्कीस, तीन साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा एक हजार से तेरह सौ इकतीस, तीन साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा बच्चों तीन साल का। यानी कि मेरे दोस्तों ये कहानी है एक साल की, ये कहानी है दो साल की, और ये कहानी है स्टूडेंट तीन साल की। बोलो, अगर आज आपने मेरे दोस्तों दस रुपए का कर्जा लिया है तो एक साल बाद ग्यारह रुपए चुकाना होगा। अगर आज आपने सौ का कर्जा लिया है तो एक साल बाद एक सौ इक्कीस चुकाना होगा। आज आपने हजार का कर्जा लिया है तो तीन साल बाद तेरह सौ इकतीस चुकाना होगा। ये है, जबकि आप ये किस्त बंद गई बेसिकली है ना भाई, एक साल बाद ग्यारह रुपए दे दो बैंक में, एक सौ इक्कीस दे दो, तेरह सौ इकतीस दे दो, कर्जा उतरता रहेगा आपका। लेकिन आप चाहते हो बराबर किस्तें हो, तो एक ग्यारह, एक सौ इक्कीस और तेरह सौ इकतीस को बराबर करने के लिए यहां मैंने ग्यारह से गुणा कर दी, यहां मैंने एक सौ इक्कीस से गुणा कर दी, तो मैंने हर किस्त को ईच इंस्टॉलमेंट को तेरह सौ इकतीस रुपए की बना लिया कि भाई एक साल बाद भी तेरह सौ इकतीस दूंगा, दो साल बाद भी तेरह सौ इकतीस दूंगा, तीन साल बाद भी तेरह सौ इकतीस दूंगा, तो मेरा कर्जा कितना क्लियर होगा, कितना मैं कर्जा उतार लूंगा। तो जब मैं ग्यारह से ये गुणा करता हूं तो एक साल बाद जो मैंने तेरह सौ इकतीस पे किया है ये 1210 के कर्जे को खत्म करेगा। दो साल बाद जो मैंने 1331 दिया है वो 1100 के कर्जे को खत्म करेगा। आज, आज जो आपने हजार रुपए उधार लिया है वो तीन साल बाद उसको चुकाने के लिए 1331 देना पड़ेगा। यानी कि जो तेरह सौ इकतीस रुपए, तेरह सौ इकतीस रुपए जो आपने बैंक वाले को तीन साल बाद दिया है वो आपने तीन साल पहले हजार रुपए का कर्जा लिया होगा उसको खत्म करेगा। एक साल बाद जो आपने तेरह सौ इकतीस रुपए पे, पे किया है, एक साल पहले आपने बारह सौ दस का कर्जा लिया होगा उसको किया होगा मेरे दोस्तों, ठीक है ना, हजार। तो तीनों को जब मैं ऐड करूंगा तो तैंतीस सौ दस रुपए का आपने टोटल कर्जा लिया, जबकि आपने टोटल कर्जा तो बीस हजार रुपए का लिया था। इन तीनों को ऐड करो, आपने टोटल कर्जा this plus this plus this ये क्लियर किया, तैंतीस सौ दस ऐड करने पर आया, जबकि टोटल कर्जा तो आपने बीस हजार रुपए का लिया है। तो एक यूनिट की वैल्यू तैंतीस सौ दस से भाग करेंगे, ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू तेरह सौ इकतीस रुपए। यहां पे कैलकुलेट करने पर आया आठ हजार बयालीस। वैसे आपको पे करना पड़ रहा था तीन साल बाद इतना, लेकिन जब आप तीन इंस्टॉलमेंट देते हो आठ हजार बयालीस की, तो आपको केवल इतना पैसा ही पे करना पड़ा। यानी कि ब्याज पहले छह हजार छह सौ बीस लग रहा था, लेकिन इंस्टॉलमेंट में जमा करने की वजह से यह ब्याज लगा। अब आपके मन में डाउट आ रहा होगा, इस हिसाब से तो बैंक डूब जाएगी, बैंक को तो घाटा हो गया। एक्चुअली इंस्टॉलमेंट का कंसेप्ट क्या है मेरे दोस्तों, पैसा जो है ना, पैसा, पैसा जो है वो बहुत बुरी चीज है। पैसे की कीमत, पैसे की कीमत इस बात से डिसाइड होती है कि पैसा किसके पास है। पैसे की कीमत इस बात से डिसाइड होती है। बैंक कभी भी पैसा अपनी जेब में नहीं रखता, बैंक पैसा रखता है मार्केट में। बात समझिए, मार्केट में बैंक पैसा डालता है और उधार पे पैसा देता है और वहां से ब्याज कमाता है। ये बैंक का बिजनेस मॉडल है। यही कहानी इंस्टॉलमेंट में काम करती है। देखो, अगर मेरे प्यारे भाई दोनों ही केसेस में बैंक को बराबर फायदा है, सुनो, दोनों ही केसेस में बैंक को कोई नुकसान नहीं है, फायदा केवल ग्राहक को है। ध्यान सुनेगा, ना बैंक को कोई फायदा नुकसान है, ना ग्राहक को कोई फायदा नुकसान है। कैसे? अब आप मेरे दोस्तों समझिएगा मेरे प्यारे भाई, सिंपल कहानी यह है कि आप बीस हजार रुपए उधार लो, ब्याज की दर दस परसेंट है, तीन साल बाद बैंक में जाके छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए जमा कर दो, क्योंकि तीन साल में thirty three point one percent ब्याज रहेगा। तो ये पैसा तीन साल के लिए किसके पास रहा? ग्राहक के पास रहा। तीन साल बाद ग्राहक ने जमा किया तो तीन साल तक पैसा ग्राहक के पास रहा मेरे दोस्तों। तीन साल तक बैंक के पास कोई पैसा नहीं रहा, वो ग्राहक के पास रहा। इसलिए ग्राहक से मेरे दोस्तों बैंक ने छह हजार छह सौ बीस रुपए का ब्याज ले लिया। लेकिन जब ग्राहक टाइम से पहले ही पैसा दे गया, भाई साहब एक साल बाद ही पैसा दे गया आठ हजार बयालीस, कर्जा कितने साल में खत्म करना है? तीन साल में। ग्राहक कर्जा लेके गया बीस हजार का, एक साल बाद ही पहुंच गया, लो बाबूजी, लो बाबूजी एक साल बाद ही आ गया मैं, आठ हजार बयालीस रुपए की पहली किस्त ले लो। तो इस पैसे को बैंक अपने पॉकेट में रखेगा, इस पैसे को बैंक दूसरे ग्राहक को उधार दे देगा, ले भाई आठ हजार बयालीस तू उधार ले ले। तो ये जो पैसा बैंक के पास तीन साल बाद आना था, तीन साल बाद, वो पैसा बैंक के पास एक साल बाद ही आ गया और इस पैसे को बैंक दूसरे ग्राहक को देके वहां से ब्याज कमा लेगा, बैंक के ब्याज में कोई फर्क नहीं आया। आप बोलोगे हां जी सर, कोई फर्क आया क्या? ये है बिजनेस मॉडल पीछे की कहानी, प्रॉपर कंसेप्ट है, जिंदगी की कहानी समझा रहा हूं। इसके एक साल के बाद फिर से पहुंच गया मेरे दोस्तों आठ हजार बयालीस रुपए लेके। बैंक को एक्चुअली में पैसा तीन साल बाद मिलना था, दो साल के एंड में ही मिल गया। जब दो साल के एंड में ही पैसा मिल गया तो बैंक के पास तो एक साल पैसे ही पहले ही ना पहुंच गया पैसा, तो उस पैसे को बैंक दूसरे ग्राहक को उधार दे देगा और उससे ब्याज कमा लेगा। तो बैंक अपने ब्याज की पूर्ति कर लेगा, बैंक अपने ब्याज की पूर्ति कर ही लेगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। आप ये मत सोचो कि सर बैंक को तो घाटा हो गया, अभी एक साल एक इकट्ठा पैसा लेता तो छब्बीस हजार छह सौ बीस मिलता, टुकड़ों में ले रहा है तो बैंक को केवल चौबीस हजार एक सौ छब्बीस ही मिला है, बैंक को तो घाटा हो गया। बैंक को कोई घाटा नहीं हुआ, जो पैसा टाइम तीन साल बाद मिलना था वो पैसा पहले ही मिल गया टाइम से। ठीक है भाई, पैसा मिलना था तीन साल बाद, यहां पे जाके पैसा ये दो साल पहले मिल गया, तो इस पे बैंक दो साल का ब्याज कमा लेगा ना दूसरे ग्राहक से, इस पे बैंक एक साल का ब्याज कमा लेगा दूसरे ग्राहक से, तो बैंक पैसा अपना जब पूरा कर लेगा और तीन साल बाद आठ हजार बयालीस रुपए की मेरे दोस्तों किस्त देके अपना ग्राहक कर्जा खत्म कर लेगा, तो बैंक को कोई नुकसान नहीं है। अब आप कहोगे सर ग्राहक को फायदा, ग्राहक को फायदा किसमें है? इंस्टॉलमेंट में पैसा जमा करने में। साफ साफ दिखाई दे रहा है, ग्राहक को फायदा है इंस्टॉलमेंट में पैसा जमा करने में, क्योंकि इकट्ठा पैसा जमा करना पड़ रहा है तो छब्बीस हजार छह सौ बीस जमा करना है, टुकड़ों में जमा करना पड़ रहा है तो केवल चौबीस हजार एक सौ छब्बीस ही जमा करना पड़ रहा है। तो भाई ग्राहक को तो टुकड़ों में इंस्टॉलमेंट में पैसा देने में फायदा है। ऐसा भी नहीं है, अगर आप डीप में देखो भाई, कोई आदमी बीस हजार रुपए का कर्जा ले आया, तीन साल बाद जमा कर रहा है, तो उस पैसे को वो तीन साल तक अपने पॉकेट में रखेगा, तो उस बीस हजार रुपए के कर्जे का तीन साल तक बिजनेस में इस्तेमाल करेगा कि नहीं करेगा? तीन साल तक बिजनेस में।
कोई आदमी बीस हजार रुपए का कर्जा ले आया, तीन साल बाद मेरे दोस्तों छब्बीस हजार छह सौ बीस दिन है, तो तीन साल तक अब बीस हजार रुपए अपने पास रखेगा, तीन साल तक बैंक में जाएगा भी नहीं, तो तीन साल तक पैसे का इस्तेमाल करेगा तो जाहिर सी बात है बिजनेस में ज्यादा प्रॉफिट कमा लेगा। टुकड़ों में देता रहेगा तो उसकी जो है जेब पे हर साल कुछ ना कुछ असर पड़ता रहेगा, बिजनेस में पैसा कम इन्वेस्ट कर पाएगा तो कमाई कम होगी। मतलब मेरे दोस्तों दोनों कान चाहे इधर से पकड़ो चाहे कान इधर से पकड़ो, ना ग्राहक को फायदा ना बैंक को फायदा, ना ग्राहक को नुकसान ना बैंक को नुकसान। अरे इकट्ठा पैसा जमा करता एक तीन साल बाद तो पैसा ज्यादा टाइम के लिए अपने पास होता, बिजनेस में लगाता उसको कम आता, थोड़ा थोड़ा करके जमा कर रहा है तो भाई पैसा बिजनेस में ना लगा के बैंक को दे रहा है, बैंक को दे रहा है तो भाई बिजनेस से कम प्रॉफिट कमाएगा, तो यहां बैंक यहां पैसा कमाया तो बिजनेस में गंवा लिया। बात समझ में कि नहीं? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो दैट्स द प्रॉपर कंसेप्ट। इस वजह से मेरे प्यारे भाई इंस्टॉलमेंट में पैसे की जो किस्त होती है वो एक साथ पैसा कमा का जमा करने से कम पड़ती है। ये इसके पीछे की प्रॉपर कहानी है। अगर किसी बच्चे को सारी बातें समझ में आ गई हैं तो मुझे कमेंट्स में यस करके बताओ। थोड़ा बहुत डाउट है तो आप सवाल करोगे उनसे क्लियर हो जाएगा। देखो, अगर आप किसी आदमी से पैसा उधार लेते हो तो आदमी आपसे ब्याज वसूलता है, बैंक आपसे ब्याज वसूलता है, ठीक है ना। आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर आप कर्जा आप बैंक में टाइम से पहले ही पैसा जमा करने लगो, टाइम से पहले ही, तो आपका भी हक बनता है कि आप भी बैंक से ब्याज वसूलो, आप भी बैंक से ब्याज वसूलो। आप अगर तीन साल बाद पैसा जमा करते तो छब्बीस हजार छह सौ बीस रुपए जमा करते, लेकिन आप एक साल बाद ही आठ हजार बयालीस रुपए लेके पहुंच गए, तो आप बैंक से करोगे भाई देख पैसा मुझे तीन साल बाद देना था, एक साल बाद ही ले आया तेरे पास, ये आठ हजार बयालीस रुपए तेरे पास मैं दो साल पहले ले आया, तो इस आठ हजार बयालीस पे दो साल का जो ब्याज बनता है ना, इस आठ हजार बयालीस रुपए पे जो दो साल का ब्याज बनता है वो मुझसे मत ले, वो किसी दूसरे ग्राहक से ले ले। ये आठ हजार बयालीस रुपए तेरे को दे दिए ना मैंने, इस पे जो ब्याज बनता है ना दो साल का, वो मुझसे मत ले, वो दूसरे ग्राहक को उधार दे के उससे ले ले। तो इस वजह से आपको मेरे प्यारे भाई कम ब्याज देना पड़ा, क्योंकि आप टाइम से पहले ही पैसा जमा कर रहे हो। आप दो साल बाद पहुंच गए आठ हजार बयालीस रुपए लेके, पैसा आपको तीन साल बाद जमा करना था, आप एक साल पहले पहुंच गए आठ हजार बयालीस लेके, तो आप कहोगे बेटा देख पैसा तो तीन साल में देना था, एक साल पहले ही दे रहा हूं ना तेरे को आठ हजार बयालीस। हाँ जी हाँ, एक काम कर, इस पे जो एक साल का ब्याज लगना वो मुझसे मत ले, वो दूसरे ग्राहक से ले ले, उसको उधार दे के मुझसे मुझको कम ब्याज दे। यही होता है कहानी।
प्रैक्टिकल भी समझा है, मैथमेटिकल भी समझा है मैंने आपको, ठीक है ना। और कहीं भी आप पढ़ लीजिएगा पूरे भारत में, केवल आपको ये, ये रटा दिया जाएगा कि ये ऐसे कर लेना, ऐसे कर लेना, इसको इक्वल बना देना, ये इंस्टॉलमेंट हो जाएगी, आपका उत्तर आ जाएगा। ये पीछे की कहानी कोई नहीं बताता मैथमेटिकली और प्रैक्टिकली कि किस्त होती क्या है, क्योंकि ये केवल गणित की बात नहीं है, जीवन की भी बात है, लाइफ की। कोई बैंकिंग का आदमी तो आपको समझाएगा नहीं, अभी कोई बैंकिंग का आदमी तो आपको समझाएगा नहीं, नुकसान है। और जो सीए वगैरह जो हैं उनकी ये जो ये सब चीजें समझाने के जो शेयर मार्केट वगैरह जो होते हैं, जो सीए वगैरह उनके जो कोर्सेज होते हैं, जैसे विवेक बिंद्रा सर टाइप के एक एक लाख रुपए के कोर्स होते हैं इन सब चीजों को समझाने के लिए, वो कोर्स आप ज्वाइन करोगे नहीं तो आप जिंदगी में कभी सीखोगे नहीं, ठीक है ना। इसलिए मैंने आपको समझा है कि अब आपका कोई बेवकूफ नहीं बना सकता। आग आप, अगर आप अपने कार पे जाके लोन लोगे तो आप खुद ही हिसाब लगा लोगे कितने की इंस्टॉलमेंट बनेगी भाई, कोई पागल नहीं बनाएगा। चलेगा, आगे चलते हैं। दूसरी बात, इंस्टॉलमेंट को प्यारे भाई हम ईएमआई भी बोल देते हैं, इंस्टॉलमेंट को ही हम ईएमआई बोल देते हैं। ईएमआई, ईएमआई कुछ और मत समझ लीजिएगा, इंस्टॉलमेंट बस मंथली, या ईयरली मैंने आपको बताया है, मंथली इंस्टॉलमेंट जो होती है उनको हम ईएमआई बोल देते हैं। मासिक जो आप किस्त बंधवा लेते हो उसी को हम ईएमआई बोलते हैं, ईएमआई, ठीक है ना, ईएमआई। नाउ अब आपके मन में डाउट आ रहा होगा, सर एक चीज बार बार सुनते हैं, कैश डाउन पेमेंट, जिंदगी में भी और सवालों में भी ये क्या होता है, कैश डाउन पेमेंट क्या होता है, कैश डाउन पेमेंट क्या होता है, जवाब दीजिएगा। कैश डाउन पेमेंट, ठीक है ना। हाँ, ईएमआई, ईएमआई का मतलब है मंथली किस्त मेरे प्यारे भाई, जो किस्त मंथली जमा की जाती है हम उसको ईएमआई बोलते हैं, ठीक है ना। कैश डाउन पेमेंट, अब कैश डाउन पेमेंट का मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूं। सपोज आप मार्केट में जब आपकी नौकरी लग जाएगी, सरकारी नौकरी लग जाएगी, तो ज्यादातर बच्चों को बाइक का शौक होता है। वो कौन सी चलिए बुलेट, बुलेट खरीद के लाते हैं, वो बाइक, बाइक वो खरीदने जाते हैं बुलेट, बुलेट के शोरूम पे बाइक है एक लाख साठ हजार रुपए की, एक लाख साठ हजार रुपए की। शोरूम में चले गए, बाइक लगी हुई है एक लाख साठ हजार रुपए की है। सेल्समैन के पास गए, बोला हमें बाइक लेनी है, वो बोलेगा एक लाख साठ हजार रुपए के भाई साहब। तो आप बोले कि इतना पैसा तो नहीं है मेरे पास। तो मेरे प्यारे भाई हर प्रोडक्ट की, हर सामान की एक कैश डाउन पेमेंट होती है। अगर आपको बाइक चाहिए, ऐसा नहीं कि आपके पास एक लाख साठ हजार रुपए होगा तो ही आप बाइक खरीद सकते हो। हर प्रोडक्ट का हर कंपनी एक प्राइस निकालती है कि अगर वो कंपनी डिसाइड करती है, आप डिसाइड नहीं करते कि भाई एक लाख साठ हजार रुपए में से पचास हजार रुपए तो तुम कैश जमा करो, पचास हजार रुपए तो तुम इंस्टेंट जमा करो, कैश में या कार्ड से कोई फर्क नहीं पड़ता। पचास हजार रुपए अगर किसी आदमी के पास हैं, वो इंस्टेंट हमारी कंपनी में जमा करे और बाकी का मेरे दोस्तों जो बचा एक लाख दस हजार रुपए, इसका हम जो है लोन करवा देंगे, इस पे हम आपको ब्याज दिलवा देंगे। तो मेरे दोस्तों किसी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए मिनिमम आपको जितना पैसा जमा करना पड़ता है मिनिमम, उसे ही मेरे प्यारे भाई हम क्या कहते हैं, कैश डाउन पेमेंट कहते हैं। जब मैंने आपको एक एग्जांपल से समझाया, तुरंत कुछ पैसा जमा करके चीज अपने घर ले आना और बाकी बचे पैसे की किस्त बंधवा लेना। ये किस्त आप अपने हिसाब से डिसाइड करो, मंथली बंधवानी है कि छह महीने में बंधवानी है कि एनुअली बंधवानी है कि या लेके भाग जाना है इस पैसे को, वो आप पे डिपेंड करता है। समझ में आया प्यारे भाई? क्लियर? यस और नो? ये प्रैक्टिकल लाइफ है आप लोगों के साथ, अगले दो साल में ये सब कुछ होने वाला है जो मैं आपको बताया हूं अभी इस चालीस मिनट के लेक्चर में। दो लाख पचहत्तर हजार रुपए की है क्या? अरे बाप रे बाप। ठीक है ना। तो सभी को समझ में आया कैश डाउन पेमेंट क्या होती है? एग्जाम्पल से समझाना बेस्ट है रादर देन घसीटने के गणित में पी और आर मान के। मैंने आपको एग्जाम्पल समझाया, अब हम इस पे बेस सवाल करेंगे। एक मोबाइल फोन अवेलेबल है, a mobile phone is available for seven nine eight zero eight six zero by cash payment और by paying cash of sixty thousand as down payment at the remaining amount in three equal annual installment. If shopkeeper charges interest at the rate of ten percent per annum compounded annually, then the amount of each installment. बहुत ही अच्छा प्यारा सवाल है मेरे प्यारे भाई कि एक मोबाइल फोन आपको खरीदना है, दो तरीके खरीदने के, या तो सेवन नाइन एट सिक्स जीरो जमा करो घर को मोबाइल ले आओ, या फिर साठ हजार रुपए मेरे दोस्तों कैश डाउन पेमेंट करो और बाकी की किस्त बंधवा लो तीन, बाकी की तीन इक्वल ईयरली किस्त बंधवा लो। तो सेवन नाइन एट सिक्स जीरो में से साठ हजार घटाओगे तो आपने कितने की राशि किस्त बंधवाई है? उन्नीस हजार आठ सौ साठ। उन्नीस हजार आठ सौ साठ रुपए की मेरे दोस्तों आपने किस्त बंधवाई है। तीन इक्वल आपने इंस्टॉलमेंट करी है ईयरली, तीन इक्वल ईयरली इंस्टॉलमेंट करी है। ब्याज की दर दस परसेंट है, एक बटे दस, ब्याज की दर एक बटे दस है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर ग्यारह बटे दस होगा। प्रत्येक किस्त की राशि क्या होगी आपको बताना है। तो आप जानते हैं कि एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर दस से ग्यारह, दो साल का सौ से एक सौ इक्कीस है भाई। और मेरे प्यारे भाई तीन साल का दस क्यूब से ग्यारह क्यूब, हजार से तेरह सौ इकतीस। ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू आपको आपको सेम करना है तो यहाँ ग्यारह से गुणा कर देते हैं ग्यारह सौ, यहाँ एक सौ इक्कीस से गुणा कर देते हैं मेरे दोस्तों बारह सौ दस। ये हो देखो ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू मेरे दोस्तों सेम है, ये भी तेरह सौ इकतीस, ये भी तेरह सौ इकतीस, ये भी तेरह सौ इकतीस, ठीक है ना। तो मेरे दोस्तों आपने वन नाइन एट सिक्स जीरो का आपने जो कर्जा लिया वो वन नाइन एट सिक्स जीरो का लिया, आपने कर्जा लिया कितना है, this plus this plus this, बारह सौ दस, ग्यारह सौ और हजार, इन तीनों को जोड़ूंगा तो टोटल कर्जा कितना आएगा तैतीस सौ दस। तैतीस सौ दस रुपए का आपने टोटल कर्जा लिया है, जिसकी वैल्यू सवाल में वन नाइन एट सिक्स जीरो दी है। बताओ कितने गुना, सिक्स टाइम्स, पूरा पूरा देख सकते हैं छह गुना है। प्रत्येक राशि की कीमत, प्रत्येक इंस्टॉलमेंट, प्रत्येक किस्त कितने की है, तो प्रत्येक किस्त भी वन थ्री थ्री वन का सिक्स गुना होगी, वन थ्री थ्री वन का सिक्स गुना होगी ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू, इसका सिक्स टाइम्स। तो जो भी आंसर आएगा उसका यूनिट रेट छह होगा, जो कि ऑप्शन नंबर यहां पर ए करेक्ट है। बात सब ठीक है। तो ये आपको करना है रेशियो से, कोई फॉर्मूला वगैरह आपको याद नहीं करना है, इसको फॉर्मूला वगैरह याद करना है वो कृपया कहीं और चला जाए, यहां से ना पढ़े, रेशियो ही सिखाता हूं मैं। आगे चलेंगे, बताइएगा जल्दी से। एक आदमी ने a man purchases a motor bike for a certain price and promise to pay the price in two equal installment of rupee तेरह हजार दो सौ तीस at the rate of five percent per annum compounded annually. Find the cost price of motor bike. बहुत अच्छा सवाल है। एक आदमी मोटरसाइकिल खरीदना चाहता है, मोटरसाइकिल की उसने दो किस्त जमा करेगा तेरह हजार दो सौ तीस रुपए की, दो इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में वो जमा करेगा, ब्याज की दर पांच परसेंट है। तो मोटरसाइकिल का क्रय मूल्य, यानी कि सवाल में ये जानना चाह रहा है एग्जामिनर कि मोटरसाइकिल का क्रय मूल्य या फिर आदमी ने कितने रुपए का कर्जा लिया है, कर्जा आदमी ने कितने रुपए का लिया है ये आपसे पूछा है। तो मेरे दोस्तों दो इक्वल इंस्टॉलमेंट है, ब्याज की दर पांच परसेंट है, एक बटा बीस, एक बटा बीस, यानी कि अगर आप एक साल बाद दोगे, आज बीस रुपए उधार लिया तो एक साल बाद इक्कीस चुकाना होगा। दो साल की बात करें, बीस का स्क्वायर चार सौ, इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस, आज चार सौ रुपए उधार लिए तो दो साल बाद चार सौ इकतालीस चुकाना होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर, है भाई किस सेम होनी चाहिए, अगर ये चार सौ इकतालीस है तो यहां भी चार सौ इकतालीस से गुणा कर लेते, इक्कीस से गुणा, इक्कीस दूनी चार सौ बीस आ जाएगा फोर फोर्टी वन। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू फोर फोर्टी वन है, फोर फोर्टी वन की ही वैल्यू साल में तेरह हजार दो सौ तीस रुपए दे रखी है, कितने गुना, तीस गुना, थर्टी टाइम्स आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो मोटरसाइकिल का आपसे क्रय मूल्य यानी आपने कितना कर्जा लिया था ये पूछा है। तो आपने जो कर्जा लिया था मेरे प्यारे भाई चार सौ बीस प्लस चार सौ, आठ सौ बीस का आपने कर्जा लिया है, ठीक है ना।
आठ सौ बीस, आठ सौ बीस वैल्यू की वैल्यू भी तीस गुना होगी, चौबीस हजार प्लस छह सौ, चौबीस हजार छह सौ, two four six double zero rupees का आपने मेरे प्यारे भाई कर्जा लिया। यही मोटरसाइकिल का कॉस्ट प्राइस होगा, ये आंसर है। ए ऑप्शन इसका आंसर है। कर लोगे आप? बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बताइएगा। ये भी कर लेंगे मेरे दोस्तों, मुझे लगता है ये भी कर लोगे। मैं आपसे करवाऊंगा सवाल, कंसेप्ट मैंने बड़ा अच्छे से बताया है। यहाँ पे आपको किस्त निकालनी बताइएगा। एक आदमी ने साठ हजार दो सौ रुपए कर्जा लिया, दो इक्वल इंस्टॉलमेंट में जमा किया जाना है, ब्याज की दर सालाना पंद्रह परसेंट है, है ना, जो कि सालाना जमा करने, प्रत्येक किस्त का मूल्य बताओ, ईच किस्त की वैल्यू बताइए जल्दी से। पूछो हेमेंद्र, जल्दी से इस सवाल का आंसर भी बताइए, मैं यहां बैठा हुआ हूं, मुझे दर्द हो रहा है सर में, जल्दी से। सेम क्वेश्चन मैंने करवा दिया आपको, यहाँ पे कर्जा दिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है, दो किस्तें, ईच किस्त की वैल्यू क्या होगी, फटाफट मुझे जवाब दे दो। हालांकि 23 का मल्टीपल आएगा, पंद्रह परसेंट तीन बटे बीस, बीस से तीस, ट्वेंटी थ्री का मल्टीपल, ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता। जल्दी से करिएगा, मुझे आप लोगों से आंसर चाहिए। ए ऑप्शन इस सवाल का आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन लेंगे, बताइएगा जी। ये भी सेम ही है, खुद से करेगा इस सवाल को भी, किस्त की वैल्यू निकालनी है, ये बताइएगा। चलो मैं आपको ये बताता हूं दोस्तों, है ना। यदि एक मोबाइल फोन की कॉस्ट पच्चीस हजार रुपए है, यदि एक मोबाइल फोन की कॉस्ट पच्चीस हजार रुपए, जो पांच हजार रुपए कैश डाउन पेमेंट और उसके बाद पच्चीस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर तीन इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में अवेलेबल है, तो आपसे पूछा इस इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या होगी, round to two decimal place, दो दशमलव स्थान तक आपको बताना है। तो देखिएगा बच्चों, पच्चीस हजार रुपए मेरे दोस्तों का मोबाइल फोन है, पांच हजार रुपए की कैश डाउन पेमेंट कर दो, यानी कि बीस हजार रुपए की मेरे दोस्तों आप कर्जा ले लो, बीस हजार रुपए की आप तीन इंस्टॉलमेंट बनवा लो, बीस हजार रुपए की, जिसमें ब्याज की दर पच्चीस परसेंट एक बटे चार, एक बटे चार ब्याज की दर है, तीन इक्वल वार्षिक किस्त आपने बनवाई है, हर किस्त की वैल्यू बीस हजार रुपए का आपने कर्जा लिया। एक साल के लिए बात करोगे चार का उधार पांच हो जाएगा, दो साल के लिए सोलह से पच्चीस, मल्टीप्लाइंग फैक्टर पांच बटे चार है। तीन साल में क्या होगा, चार क्यूब रेशियो फाइव क्यूब, चौसठ रुपए उधार लोगे तो तीन साल बाद एक सौ पच्चीस चुकाना होगा। ईच किस्त की वैल्यू को सेम कर लेते हैं, एक सौ पच्चीस बनाने के लिए हम पांच से गुणा करेंगे, पांच से ये हो जाएगा मेरे दोस्तों सोलह पंजे अस्सी।
यहां 25 से गुणा करेंगे मेरे दोस्तों, 25 से, 25 पंजे 125 और ये 25 चौका 100, ये हो गया। तो ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू मैंने सेम बना लिया 125, 125, 125। तो आपने कर्जा कितना लिया है मेरे दोस्तों टोटल 100 प्लस 80 प्लस 64, 4 8 6 14 और 10 24, 244, 244, 244 यूनिट का कर्जा लिया। सवाल में 244 यूनिट की वैल्यू मेरे दोस्तों बीस हजार रुपए दी है, तो एक यूनिट की वैल्यू आएगी बीस हजार बटे दो सौ चौवालीस। तो ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू, ईच इंस्टॉलमेंट है 125 यूनिट की, 125 यूनिट की वैल्यू आपसे पूछे मल्टीप्लाई बाय 125 रुपीस, और आंसर एग्जैक्ट नहीं, आंसर अप्रोक्स है बच्चों। बताओ ये 5000 बार कट जाएगा 4 से, और चार छह चौबीस, चार एकम चार ही बताओ, यानी कि 10,000 से हल्का सा ही बड़ा उत्तर आएगा। अरे तो दोनों ऑप्शन सेम ही है यार, ए और डी। तो बताओ भैया कैलकुलेट करके बताओ कितना आ रहा है। अभी 5000 गुणा 125 डिवाइडेड बाई 61, दस हजार दो सौ पैंतालीस पॉइंट नौ। ये दो ऑप्शन कैसे सेम दे रखे हैं, ये उत्तर है दस हजार दो सौ पैंतालीस पॉइंट नौ। समझ गए? देखो मैं आपको कैलकुलेशन को आसान करने का तरीका भी बताता हूं कैसे। ये अगर मुझे कैलकुलेशन करनी हो 5000 गुणा 125 बटे इकसठ, तो आप ना 125 को भाग लगाओ 61 से, भाग करना आसान है। इकसठ दूनी दो सौ बाईस, अभी दो एकम दो, दो इकसठ दूनी एक सौ बाईस है ना, दो एकम दो, दो छिक्का बारह, बचेगा दो सही तीन बटे इकसठ है ना। 125 को जब इकसठ से भाग करेंगे दो बार जाएगा, पांच हजार की दो में गुणा कर लो मेरे दोस्तों दस हजार, और पांच हजार तिया मेरे दोस्तों पंद्रह हजार, पंद्रह हजार को 61 से भाग देना है मेरे दोस्त। तो ये आपके लिए इजी कैलकुलेशन रहेगी रादर देन पूरा डिवाइड करने के। तो अगर मेरे दोस्तों 60 होता, 60 होता तो ये जाता 250 बार 60, लेकिन ये 61 है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। तो 250 से हल्का सा कम आएगा, लगभग 240 के नजदीक, यही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऐसे कैलकुलेशन करना। अगला सवाल ही बनाइएगा जी मेरे दोस्तों, ये बताइएगा। सवाल नंबर 7 तो इजी है, इसको आप खुद से करेंगे, मैं कैलकुलेटिव वाला बताऊंगा। हाँ जी वाला। अब देखो दो, दो टाइप के सवाल कर दिए। एक सवाल में आपसे पूछा किस्त, एक सवाल में आपसे पूछा कर्जा, एक सवाल में आपसे क्या पूछा उधार ली गई राशि, ठीक है ना। दो टाइप के सवाल होगा। अब ये तीसरा टाइप है जिसमें आपसे पूछा जाता है कि बताओ कितना ब्याज भुगतान किया, भुगतान किया गया ब्याज।
जैसे सुरेखा ने कुछ पैसा बोरो किया, उसको रिटर्न किया दो इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में, दो समान वार्षिक किस्तों में, पांच पांच चार सात ईच। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है साढ़े सात परसेंट पर एनम का है, जो कि क्वार्टरली कंपाउंड हो रहा है। टोटल इंटरेस्ट पेड, कितना इंटरेस्ट पे किया ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई। अगर आप ध्यान से सुनेंगे मेरे दोस्तों, साढ़े सात परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे चालीस, यही है। आप बोलोगे हाँ जी सर। इंस्टॉलमेंट 5547 की है, दो इक्वल इंस्टॉलमेंट है मेरे प्यारे भाई, ब्याज की दर तीन बटे चालीस है। तो आपसे पूछा कितना इंटरेस्ट पेड किया गया, तीन बटे चालीस अगर ब्याज की दर है, चालीस का कर्जा लिया तो एक साल बाद 43 देना होगा। दो की बात करें, अगर आप चालीस स्क्वायर उधार लिया तो दो साल बाद 43 का स्क्वायर चुकाना पड़ेगा, 43 का स्क्वायर, तो 40 का स्क्वायर 1600 और 43 का स्क्वायर मेरे दोस्तों कितना आ जाएगा, ये आपका 1849। अब सेम करना है, सेम करने के लिए यहां भी 43 से गुणा करेंगे, 43 गुणा 43 1849, और 43 की जब चार में गुणा करेंगे 43 की, तो 160 और 12 1720, ठीक है ना। आप बोलो कि हाँ जी सर। तो भैया दोनों जगह इंस्टॉलमेंट को मैंने सेम बना लिया, 1849 1849। इसी की वैल्यू सवाल में 5547 रुपीस दे रखे, देखो तीन गुना, थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स। तो आपसे पूछा कुल लिया गया ब्याज क्या है, कुल लिया गया ब्याज। तो आप सुनो ध्यान से, 1720 का अठारह सौ उनचास हो गया, तो ब्याज कितना है मेरे दोस्तों यहाँ पे 129 आपका ब्याज है। 1600 का अठारह सौ उनचास चुकाना पड़ा, 249 मेरे दोस्तों आपका ब्याज है। तो टोटल ब्याज क्या होगा, इन दोनों का सम 130 और मेरे दोस्तों 250, 380 से दो कम आएगा 378, 378 यूनिट आपका टोटल ब्याज हो गया मेरे प्यारे भाई। ये टोटल ब्याज मेरे दोस्तों आपने पे किया है, पर डिफरेंस ही तो निकालना था, ऐसा नहीं कि इन दोनों को जोड़ो फिर इन दोनों को जोड़ो फिर फिर डिफरेंस निकालो, इतना टाइम नहीं है। 1720 का 1849 दिया तो ब्याज कितना 129, 1600 का दो साल बाद 1849 दिया, ब्याज कितना 249, 129 प्लस 249 378 आ गया। 378 की वैल्यू भी तीन गुना आएगी मेरे दोस्तों, यानी कि 1140 से 6 कम आएगा, ग्यारह सौ चौंतीस रुपए सवाल का आंसर था बी ऑप्शन, 1134 रुपीस। मेंस का सवाल है बच्चों, ये मेंस का मल्टीपल भी चेक कर सकते हैं, बहुत बढ़िया, मल्टीपल चेक करने लगे बालक हमारे। ये बताइएगा इस सवाल का क्या आंसर है, करो नाइन्थ नंबर सवाल, और शायद ये।
आखिरी बताइएगा मेरे प्यारे भाई, इसका क्या उत्तर है? एक कंप्यूटर अवेलेबल है छियासठ seven six eight double zero, छिहत्तर हजार आठ सौ रुपये में कैश और तेईस हजार आठ सौ चालीस की कैश डाउन पेमेंट और तीन इक्वल हाफ ईयरली किस्त में, हाफ ईयरली किस्त है, ब्याज बीस परसेंट पर एनम है जो कि सेमी एनुअली कंपाउंड हो रहा है, तो किस्त योजना में ब्याज कितना होगा, ब्याज बताइएगा। ब्याज आपसे पूछा है, मुझे लगता है कि आप ये सवाल कर पाओगे। छिहत्तर हजार आठ सौ में से अगर मैं तेईस हजार आठ सौ चालीस रुपए घटा लूं तो ब्याज कितना है? आपने कितने अमाउंट का ब्याज वो लिया है कर्जा? जीरो, दस में चार गया छह, सत्रह में से आठ गया नौ, पांच में से तीन गया दो, सात में से दो गया पांच, बावन हजार नौ सौ साठ रुपए। बावन हजार नौ सौ साठ रुपए का आपने कर्जा लिया, जिसको आप पे करोगे तीन इक्वल हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट में, है तीन इक्वल हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट में, यानी कि हर छह छह महीने पे इंस्टॉलमेंट दोगे, हर छह छह महीने पे, हर छह छह महीने पे इंस्टॉलमेंट दोगे। ब्याज एक साल में बीस परसेंट है, छह छह महीने में इंस्टॉलमेंट दोगे तो छह महीने में कितना ब्याज होगा? दस परसेंट। यानी कि आप हर छह महीने बाद इंस्टॉलमेंट दोगे, पहली इंस्टॉलमेंट छह महीने के बाद, फिर अगली छह महीने के बाद, तो छह महीने के बाद यानी कि अठारह महीने बाद कर्जा खत्म। तो दस परसेंट का मतलब मेरे दोस्तों क्या आएगा? दस से ग्यारह, ठीक, दस परसेंट सौ से एक सौ इक्कीस, तीन साइकिल के बताऊं तो हजार से तेरह सौ इकतीस, आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, वन थ्री थ्री वन, ठीक है। या ग्यारह से गुणा करोगे ग्यारह से तो ये वन थ्री थ्री वन हो जाएगा। एक सौ इक्कीस से गुणा करोगे वन टू वन एक सौ इक्कीस से तो ये वन है भाई, एक सौ इक्कीस से गुणा करोगे तो ये वन थ्री थ्री वन हो जाएगा। ईच इंस्टॉलमेंट को मैंने यहाँ पे सेम बना लिया, तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस, ये सेम बनानी है आपको, इक्वल इंस्टॉलमेंट है ना। तो भाई आपने कर्जा कितना लिया है? आपने कर्जा लिया है मेरे दोस्तों ये, इस सबको ऐड करूंगा अभी one two one zero, one one zero और एक हजार। तो आपने टोटल कर्जा जो लिया है ये लिया है तैतीस सौ दस, थ्री थ्री वन जीरो का, जबकि आपने कर्जा लिया है बावन हजार नौ सौ साठ का। तो हाँ, सेमी एनुअली के सवाल से भी डरना नहीं है, क्वार्टरली तो क्वार्टरली रेट कर देंगे, घबराना बिल्कुल नहीं। तैतीस सौ दस की वैल्यू इधर रखिए, कितने गुना? एक बार जाएगा फिर पक्का छह बार जाएगा, सोलह गुना है, सिक्सटीन टाइम्स। तो ब्याज कितना है मेरे दोस्तों, ये देखो ब्याज कितना मिला आपको, ब्याज कितना देना पड़ा, यहाँ देखेंगे बारह सौ दस से तेरह सौ इकतीस कितना ब्याज है, वन टू वन। यहाँ कितना ब्याज है मेरे दोस्तों, टू थ्री वन।
यहां कितना ब्याज है? 331। ये ब्याज है, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ये तो काफी ज्यादा ब्याज मार ले रहे हैं भाई, ठीक है ना। तो टोटल कितना ब्याज आपने पे किया है इन तीनों का सम। ब्याज क्या भाई, 1210 का 1331 चुका, 121 ब्याज है, तीनों को जोड़ेंगे 3 3 3 6 2 8 3 2 5 1 6, 683 आपका ब्याज हो गया। 683 ब्याज है, इसकी वैल्यू भी 16 गुना होगी, 16 टाइम्स, तो यूनिट तो 8 ही आएगा। डिजिटल सम यहां पे इस्तेमाल कर सकते हैं, डिजिटल सम, या फिर 16 की 600 में गुणा करो 9600, 16 की 600 में गुणा करेंगे 9600, 16 की 80 में गुणा करेंगे, 16 की 80 में 1280, 16 की 3 में गुणा करेंगे 48, ऐड करना है तो 8 8 4 12 2, यानी कि एंड में 2 आएगा, ये उत्तर है 10,928। खत्म। कैलकुलेटिव बड़ा सवाल आ जाता है, ऑप्शन से इसको वो कर सकते हैं मेरे प्यारे भाई, ये बताइएगा। ये सवाल हो ही चुका है भाई, ऐसा उधार ली की राशि आपको बतानी है, करो। जी, सवाल नंबर है 11, ये करिए 11 नंबर क्वेश्चन। एक आदमी ने कुछ पैसा उधार लिया बैंक से और उसने प्रॉमिस किया कि मैं दो इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट पैसा चुका दूंगा 12.5% के compound annually rate of interest से। अगर टोटल इंटरेस्ट जो पे किया गया है आदमी के द्वारा वो 7020 रुपए है जो टोटल इंटरेस्ट पे किया गया है, तो पूछा है ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू बताओ और टोटल उधार ली गई राशि। ब्याज की दर अगर 12.5% है that means 1/8, तो आप दो किस्तें देते हो मेरे प्यार भी, दो किस्तें ना एनुअली, तो पहली किस्त जो होगी 1/8 यानी कि मेरे दोस्तों 8 से 9, दूसरी किस्त होगी 8 स्क्वायर से 9 स्क्वायर यानी कि 64 से 81। क्लियर है बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ सर। इक्वल है, समान किस्तें हैं दो, आप बोलोगे हाँ सर, तो इसको भी 9 से गुणा कर लेते हैं, 9 नाम 81, 9 अट्ठे 72, ठीक है। तो मैंने ईच installment की वैल्यू को सेम बना लिया 81 और 81। कुल ब्याज 7020 देना पड़ा, 72 से 81 कितना ब्याज है? 9 का ब्याज है। 64 से 81 कितना ब्याज? 17 ब्याज है। तो ब्याज टोटल कितना हो गया? 9 प्लस 17 यानी कि 26, 26।
क्लियर है ना? आप बोलोगे जी सर। 26 का ब्याज है जिसकी वैल्यू सवाल में सात हजार बीस दे रखी है, कितने गुना मेरे दोस्तों? छब्बीस दूनी बावन, अठारह बचेगा और छब्बीस सत्ते एक सौ बयासी, टू सेवेंटी टाइम, दो सौ सत्तर गुना, दो सौ सत्तर गुना हो गया। तो आपसे कुल उधार ली गई राशि, कुल उधार ली, सॉरी, आपसे ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू पूछी है। ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू है एट्टी वन, एट्टी वन की वैल्यू भी मेरे दोस्तों दो सौ सत्तर गुना होगी, ठीक है भाई, एट्टी वन की वैल्यू दो सौ सत्तर गुना होगी, ये ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू आएगी मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। तो सात सौ उनतीस, सत्ताईस गुणा सत्ताईस, सात सौ उनतीस का तीन गुना two one eight seven zero rupees, ये ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू आ गई मेरे प्यारे भाई। इसको सभी बच्चे समझ पाएंगे। ईच इंस्टॉलमेंट, प्रत्येक किस्त। कुल उधार की राशि आपको निकालने की, कुल कितना पैसा उधार लिया, तो कुल पैसा उधार लिया है मेरे दोस्तों आपने ये, क्या आपने टोटल उधार लिया बहत्तर प्लस चौसठ, ये टोटल उधार लिया छह चार दो छह सात छह तेरह, वन थर्टी सिक्स आपने टोटल उधार लिया। वन थर्टी सिक्स की वैल्यू आ जाएगी, वन थर्टी सिक्स का दो सौ सत्तर गुना करेंगे, यही आएगा छत्तीस हजार सात सौ बीस। एक आदमी एक स्कूटर खरीदता है, कैश डाउन पेमेंट करता है, वो सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपए का। प्रॉमिस करता है कि दो वो ईयरली इंस्टॉलमेंट देगा इक्विवेलेंट अमाउंट की, of equivalent amount in next two years. जो इक्विवेलेंट अमाउंट है मेरे प्यारे भाई, किसके इक्विवेलेंट अमाउंट की बात कर रहा है ये, यानी कि सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपए की ही बात कर रहा है। मेरे दोस्तों एक आदमी जो है क्या करता है कि स्कूटर खरीदता है, कितने का, सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपए कैश डाउन पेमेंट करता है और सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपए की दो ईयरली इंस्टॉलमेंट बनवा लेता है। यदि रेट ऑफ इंटरेस्ट चार परसेंट पर एनम है तो आपसे पूछा स्कूटर की कैश वैल्यू क्या है, स्कूटर का नगद भुगतान। जवाब दीजिएगा। क्या आपने सवाल करने की कोशिश करी बच्चों? चार परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे पच्चीस, ये होती है। तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या आएगा, पच्चीस से छब्बीस। भाई एक साल में आपका पैसा पच्चीस से छब्बीस हो जाएगा, ये एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। दो साल का कितना होगा, पच्चीस स्क्वायर से छब्बीस स्क्वायर, छह सौ पच्चीस से छह सौ छिहत्तर हो जाएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर। तो यहाँ पे सेम बना लेते हैं ना बच्चों, यहाँ छब्बीस से गुणा कर लेते हैं, छब्बीस गुणा छब्बीस छह सौ छिहत्तर, पच्चीस की जब छब्बीस में गुणा करेंगे तो कितना आएगा, छह सौ पचास, साढ़े छह सौ। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो मेरे प्यारे भाई ये बात तो एकदम ठीक है, अच्छी बात है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। तो मेरे दोस्तों ये भी छह सौ छिहत्तर की किस्त है, ये भी छह सौ छिहत्तर की किस्त है। आप बोलोगे हाँ जी सर है भाई। सोलह हजार दो सौ चौबीस तो कैश डाउन पेमेंट कर ली, बाकी सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपए की दो इक्वल इंस्टॉलमेंट, इक्वलेंट इंस्टॉलमेंट और बनवा रहा है, देखिए दो किस्त और दे रहा है सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपए की। तो छह सौ छिहत्तर की वैल्यू अगर सवाल में सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपए है। घर से पढ़ के आओ पुराना लेक्चर तभी समझ जाओगे। आप बताओ कितने गुना है, तो छह सौ छिहत्तर दूनी चला जाएगा मेरे दोस्तों, और ये आपका चला जाएगा चार बार, चौबीस गुना ट्वेंटी फोर टाइम्स। तो मेरे भाई ये बताओ कि आदमी ने कर्जा कितना लिया है, व्हाट कर्जा हैव टेकन अवर आदमी। आदमी ने कर्जा लिया साढ़े छह सौ प्लस छह सौ पच्चीस, बारह सौ पचहत्तर यूनिट का, वन टू सेवन फाइव का आदमी ने कर्जा लिया है, और वन टू सेवन फाइव यूनिट की वैल्यू है मेरे दोस्तों चौबीस गुना। बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर। ठीक है, बारह सौ की चौबीस में गुना करेंगे तो अट्ठाईस हजार आठ सौ आएगा, बारह गुना चौबीस दो सौ अट्ठासी होता है। पिछहत्तर की जब चौबीस में गुणा करेंगे मेरे दोस्तों तो पिछहत्तर दूनी डेढ़ सौ, पंद्रह सौ और पिछहत्तर चौका तीन सौ, अठारह सौ आएगा। पिछहत्तर की जब चौबीस में गुणा करेंगे तो कितना आएगा, एटीन हंड्रेड, अठारह सौ। तो इनको जब मैं ऐड करता हूं जीरो जीरो आठ आठ सोलह का छह, यहां से लेकर आठ एक नौ दस की जीरो, तीस हजार छह सौ रुपए। यानी कि आदमी ने टोटल तीस हजार छह सौ रुपए का कर्जा लिया है, जिसको उसने दो किस्तों में लौटाया है मेरे प्यारे भाई, सोलह हजार दो सौ चौबीस, सोलह हजार दो सौ चौबीस की। ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ठीक है प्यारे बच्चे, आपसे पूछा है स्कूटर का नगद भुगतान क्या है। स्कूटर का नगद भुगतान, अगर स्कूटर का देखो उसने कर्जा तीस हजार छह सौ रुपए का लिया और उसने कैश डाउन पेमेंट की थी सोलह हजार दो सौ चौबीस रुपए की। अगर आदमी को इंस्टेंट खरीदना हो, नगद में खरीदना हो, तो कितना पैसा पे करना होगा, तीस हजार छह सौ प्लस सोलह हजार दो सौ चौबीस, यानी कहेगा छियालीस हजार आठ सौ चौबीस रुपए सवाल का आंसर है। Four six eight two five four scooter का नगद प्राइस होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर। इसके बाद हम पार्टनरशिप करेंगे, पार्टनरशिप के बाद मेरे प्यारे भाई टाइम एंड वर्क। पिछहत्तर की चौबीस में गुणा करके अठारह सौ आए, पिछहत्तर की बीस में पंद्रह सौ, पिछहत्तर की चार में तीन सौ, पंद्रह सौ और तीन सौ अठारह सौ हो गया। तो तीस हजार छह सौ का कर्जा लिया, बट सोलह हजार दो सौ चौबीस की कैश डाउन पेमेंट करिए, मतलब स्कूटर का जो नगद प्राइस है दोनों का सम छियालीस हजार आठ सौ चौबीस रहा होगा। ये मेरे प्यारे भाई आगे चलेंगे, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है CI की इंस्टॉलमेंट का, फिर SI शुरू करेंगे। राजेश ने एक टेलीविजन खरीदा जिसका कॉस्ट तेरह हजार दो सौ चालीस रुपए है, ऑन द टर्म्स, इस टर्म पे खरीदा कि वो to pay some cash down payment, कि वो कुछ पैसे के तो कैश डाउन पेमेंट करेगा। फॉलोड बाय, फॉलो होगा सत्ताईस सौ चौरानवे at the end of first year, first year के एंड में सत्ताईस सौ चौरानवे देगा, सेकेंड ईयर के एंड में सिक्स टू नाइन टू रुपी देगा, और थर्ड ईयर के एंड में मेरे दोस्तों वो तेरह सौ इकतीस रुपए देगा थर्ड ईयर के एंड में। अगर इंटरेस्ट टेन परसेंट पर एनम का चार्ज किया जा रहा है तो आपसे पूछा है बच्चों कैश डाउन पेमेंट नगद भुगतान कितना है, जवाब दीजिएगा। देखो मेरे प्यार भी, राजेश ने एक टेलीविजन खरीदा, टेलीविजन की कीमत है तेरह हजार दो सौ चालीस, खरीदना तेरह हजार दो सौ चालीस रुपए दो टेलीविजन ले जाओ, लेकिन क्या किया उसने, उसके लिए कुछ कैश डाउन पेमेंट किया, ठीक है ना।
कैश डाउन पेमेंट की आप बोलोगे हाँ जी सर, एक साथ टीवी नहीं खरीदा, बेचारा मेरी तरह गरीब है, कुछ उसने कैश डाउन पेमेंट किया, बाकी को उसने किस्त बंधवा ली। पहली किस्त देगा मेरे दोस्तों एक साल के बाद, कितने रुपए की किस्त देगा एक साल के बाद? सत्ताईस सौ चौरानवे रुपए की, टू सेवन नाइन फोर रुपए की किस्त देगा एक साल के बाद। दूसरी किस्त देगा इसके भी एक साल के बाद सेकंड ईयर में, कितने रुपए की किस्त देगा? Six to nine two rupees की, six to nine two rupees की। तीसरी किस्त देगा इसके भी एक साल के बाद, जो कितने रुपए की होगी मेरे दोस्तों? वन थ्री थ्री वन रुपए की होगी। तीसरी किस्त इसके एक साल बाद देगा, वन थ्री थ्री वन रुपीज की होगी। आप बोलोगे जी सर। ब्याज की दर दस परसेंट, तो ये जो किस्तें दे रहा है हर साल अलग अलग है, ये कितने कर्जे के चुकाने के लिए दे रहा है किस्त, क्या आप नहीं निकाल सकते बेटो? ब्याज की दर अगर दस परसेंट है, एक बटे दस, तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर एक साल का दस से ग्यारह है मेरे दोस्तों। भाई दस का क्यूब ग्यारह का क्यूब आप जानते ही है मेरे प्यारे दोस्तों। मैं ये कह सकता हूं कि तीन साल बाद, एक दो तीन, तीन साल बाद उसने तेरह सौ इकतीस रुपए चुकाए बच्चों। तीन साल के बाद चुकाए हैं कि नहीं चुकाए? आप बोलोगे हाँ सर चुकाए तो हैं। भाई तीन साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना है मेरे दोस्तों? दस का क्यूब रेशियो ग्यारह का क्यूब, यानी कि अगर आज उसने हजार रुपए उधार लिए, एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर दस रेशियो ग्यारह, तीन साल का हो गए, आज अगर उसने हजार रुपए उधार लिए तो तीन साल बाद तेरह सौ इकतीस रुपए चुकाएगा। तेरह सौ इकतीस की वैल्यू तेरह सौ इकतीस है तो हजार की वैल्यू है हजार, यानी कि तेरह सौ इकतीस जो उसने तीन साल बाद चुकाए, क्यों चुकाए कि आज उसने हजार रुपए का कर्जा लिया है। तो तेरह सौ इकतीस तीन साल बाद ना देके अगर आज के आज जमा करता तो केवल हजार रुपए ही देना पड़ता, वन थाउजेंड ही देना पड़ता। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, वन थाउजेंड रुपीज ही हमको पे करना पड़ता। उसने दो साल के बाद सिक्स टू नाइन टू रुपी चुकाए दो साल के बाद। सुनो, एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर दस रेशियो ग्यारह, दो साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा सौ रेशियो एक सौ इक्कीस। अगर आज उसने सौ रुपये उधार लें तो दो साल बाद एक सौ इक्कीस चुकाना होगा। शुरुआत से एक और एक दो साल के बाद सिक्स टू नाइन टू उसने चुकाया, बताओ कितने गुना है? एक सौ इक्कीस की वैल्यू एक सौ इक्कीस पंजे छह सौ पांच, बचेगा चौबीस, एक सौ इक्कीस दूनी दो सौ बयालीस, बावन गुना, यानी कि बावन सौ। यानी कि अगर आज उसने बावन सौ रुपए उधार लिए तो दो साल बाद सिक्स टू नाइन टू चुकाना होगा। मतलब ये पैसा एक और एक दो साल बाद ना चुका के अगर आज ही चुकाया होता तो केवल बावन सौ रुपए में उसका कर्जा निपट जाता, फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज में उसका कर्जा उतर जाता। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल समझिए। एक साल के बाद उसने टू सेवन नाइन फोर रुपए की किस्त दी एक साल के बाद। एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर दस से ग्यारह, आज अगर दस रुपए उधार लें तो एक साल बाद ग्यारह चुकाना होगा। ग्यारह की वैल्यू मेरे दोस्तों सवाल में टू सेवन नाइन फोर रुपीज दी है, कितने गुना? ग्यारह दूनी बाईस, पांच नौ ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह चौक चौवालीस, दो सौ चौवन गुना। तो दस की वैल्यू भी दो सौ चौवन गुना होगी मेरे दोस्तों।
यानी कि एक साल बाद जो सत्ताईस सौ चौरानवे रुपए दिया है, अगर आज तुरंत कैश में पे करता तो केवल पच्चीस सौ चालीस रुपए ही दे, देने पड़ते। पच्चीस सौ चालीस रुपए कर्जा बनवाया था जो एक साल बाद सत्ताईस सौ चौरानवे हो गया। मतलब वो कैसा किस्तों में ना दे के अभी के अभी देता मेरे प्यार भी, तुरंत फटाफट देता, तो इतना ही पैसा पे करना पड़ता। यानी कि उसने इतने रुपए का लोन लिया, चालीस पांच दो सात दो पांच सात एक आठ, सतासी सौ चालीस रुपए का उसने लोन लिया है मेरे प्यारे भाई, एट सेवन फोर जीरो रुपये का उसने लोन लिया है। क्लियर? रिवर्स क्वेश्चन है बच्चों, लेकिन ये नहीं पूछा, पूछा कैश डाउन पेमेंट क्या होगी बच्चों। देखो तेरह हजार दो सौ चालीस का टीवी था, लोन उसने एट सेवन फोर जीरो रुपीज का लिया है, तो बाकी का पैसा कहां गया? बाकी का उसने कैश पेमेंट कर दिया, कैश डाउन पेमेंट। इसमें से घटाएंगे मेरे दोस्तों जीरो, बारह में सात गया पांच, बारह में साठ गया चार, पैंतालीस रुपए। तो फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज का उसने कैश डाउन पेमेंट किया है। बी ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। बहुत ही बेसिक सवाल था, ठीक है ना। ये टाइप भी आपका समाप्त हो गया। जनरली इसको कोई बताता नहीं है, मैंने आपको बता दिया। दोनों क्वेश्चन हो गए। नेक्स्ट चलते हैं मेरे प्यारे भाई चौदह नंबर, एक सवाल और है, बनाइएगा मेरे प्यारे बच्चों इसका क्या आंसर है। एक आदमी ने छह हजार रुपए का लोन लिया तीन साल के लिए, पांच परसेंट पर एनम के कंपाउंड टेस्ट पे। उसने इक्कीस सौ रुपए ही रिपेड रुपी इक्कीस सौ in each of the first two year. वो पहले दो साल में हर साल इक्कीस सौ रुपए जमा कर देता है। तो थर्ड ईयर के एंड में उसे कितना पैसा चुकाना होगा अपने कर्जे को क्लियर करने के लिए, अपना कर्जा खत्म करने के लिए तीन साल के एंड में कितना पैसा चुकाना होगा बताइएगा, बोलो। देखो जब भी आप कंपाउंड टेस्ट में पैसा पे करते हैं तो अमाउंट क्लियर होता है, क्योंकि हर साल प्रिंसिपल चेंज होता रहता है ना, जो आज अमाउंट है वो अगले साल के लिए प्रिंसिपल होगा। अगर किसी आदमी ने बच्चों छह हजार रुपए उधार लिए, ब्याज की दर कितनी है पांच परसेंट, तो एक साल बाद मेरे दोस्तों क्या होगा, एक साल में आपके ऊपर पांच परसेंट ब्याज लग जाएगा। छह हजार का पांच परसेंट होता है तीन सौ रुपए ब्याज लग जाएगा, एक साल बाद अमाउंट तिरसठ सौ रुपए हो जाएगा। लेकिन इस तिरसठ सौ रुपए में से आपने इक्कीस सौ रुपए चुका दिया, हर साल में इक्कीस सौ रुपए आप चुका रहे हो, तिरसठ सौ में से इक्कीस सौ रुपए आपने चुका दिया, तो आपका कर्जा मेरे दोस्तों अब केवल बयालीस सौ रुपए ही बचा, फोर्टी टू हंड्रेड। ठीक है, अब मेरे दोस्तों क्या होगा, अगले साल इस बयालीस सौ रुपए पर फिर से पांच परसेंट ब्याज लगेगा। बयालीस सौ का पांच परसेंट होता है दो सौ दस, दो सौ दस इसमें ब्याज लगेगा तो अमाउंट हो जाएगा चौवालीस सौ दस। अब आपका कर्जा चौवालीस सौ दस रुपए हो गया, लेकिन चौवालीस सौ दस में से फिर से आपने इक्कीस सौ रुपए चुका दिया, ट्वेंटी वन हंड्रेड, तो बचा कितना मेरे दोस्तों, आपका कर्जा बचा तेईस सौ दस रुपए, टू थ्री वन जीरो। ये बात समझ में आ गई? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। अब थर्ड ईयर में फिर से आपको, तीसरे साल में फिर से मेरे दोस्तों आपको पांच परसेंट ब्याज लगेगा। तेईस सौ दस का पांच परसेंट कितना होता है, तेईस सौ दस का दस परसेंट दो सौ इकतीस है, तो पांच परसेंट इसका आधा होगा एक सौ पंद्रह पॉइंट पांच।
तेईस सौ दस का पांच परसेंट एक सौ पंद्रह पॉइंट पांच, ये आपका ब्याज लगेगा। यानी कि आपका कर्जा हो जाएगा मेरे दोस्तों तेईस एक चौबीस पंद्रह दस पच्चीस, चौबीस सौ पच्चीस पॉइंट पांच रुपए। तो आपका कर्जा इतना रहेगा। तो आपको अपना कर्जा अगर थर्ड ईयर के एंड में खत्म करना है तो चौबीस सौ पच्चीस पॉइंट पांच रुपए आपको देना पड़ेगा, तब तक आपका कर्जा खत्म नहीं होगा। यस शाश्वत, क्लियर है भाई? तो ये कंपाउंड इंटरेस्ट आपका समाप्त इंस्टॉलमेंट में हर एक टाइप को मैंने आपको समझाया। अब हम बताएंगे आपको सिंपल इंटरेस्ट की इंस्टॉलमेंट। सिंपल इंटरेस्ट की इंस्टॉलमेंट भी वैसे ही कैलकुलेट होती है जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट की इंस्टॉलमेंट होती है, ठीक है ना भाई। सेम वही कंसेप्ट है, वही कहानी, दोबारा मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि ड्यू डेप्ट क्या होता है, ठीक है भैया। पहली किस्त जब कर्जा लेते तुरंत नहीं दी जाती, एक साल बाद दी जाती है, ठीक है भाई। ये सारी चीजें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, बस मैं आपको एक एग्जांपल से क्लियर करूंगा। नो कॉस्ट ईएमआई क्या होता है, देखो ये नो कॉस्ट ईएमआई नया आया, मैं आपको समझा देता हूं एक मिनट में। नो कॉस्ट ईएमआई कुछ नई चीज नहीं है। आजकल जैसे मोबाइल फोन पे सबसे ज्यादा चलता है, लोगों को महंगे फोन लेने का शौक है अपनी इनकम से ज्यादा है, तो कंपनी ऑफर निकालते हैं, फोन लो, आपको कोई किस्त, इस पे किस्त पे आपको ब्याज नहीं देना पड़ेगा, जितने का फोन है उतने के ही मेरे दोस्तों आपको ईएमआई देनी होगी। ईएमआई, नो कॉस्ट ईएमआई का मतलब कि आपको कोई ब्याज नहीं देना, बस सिंपल सी बात है। लेकिन आप कहोगे सर कंपनी कैसे फायदा कमाएगी? कंपनी क्या होती है कि डिस्काउंट नहीं देगी। फोन बीस हजार का लॉन्च होता है तो कंपनी दो हजार रुपए का डिस्काउंट देती है, एग्जाम्पल के लिए अठारह हजार में आपको डिस्काउंट नहीं देगी, एक्स्ट्रा कॉस्ट लगा देगी, भाई ये प्रोसेसिंग फी है हमारी, ठीक है, ये मेंटेनेंस फी है, तो उसमें वो एक्स्ट्रा चार्जेस लगा के बिल में छुपा के वो अपना रिकवर कर लेती है। तो नो कॉस्ट ईएमआई से ग्राहक अट्रैक्ट हो जाते हैं, लेकिन उसमें हिडन चार्जेस होते हैं, वो दिखाई नहीं देते। चलो तो हम आपको समझाते हैं सिंपल इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट की इंस्टॉलमेंट एक एग्जांपल लेते हैं छोटा सा मेरे प्यारे भाई। सपोज मेरे दोस्तों आपने तीस हजार रुपए उधार लिया, थर्टी थाउजेंड रुपीज। कितना रुपए उधार लिया? सपोज आपने तीस हजार रुपए उधार लिया। ब्याज की दर कितनी है मेरे प्यारे भाई? आठ percent per annum simple interest ब्याज की दर है, आठ percent per annum simple interest ब्याज की दर है। Simple interest annually half yearly कुछ भी कंपाउंड करो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आपने तीस हजार रुपए उधार लिया, ब्याज की दर आठ परसेंट सिंपल इंटरेस्ट है। तो आप मुझे बताओ, समय आपने पैसा उधार लिया चार साल के लिए, कितने साल के लिए उधार लिया? चार साल के लिए। तो आप मुझे बताओ अगर आपको अपना कर्जा उतारना है तो चार साल बाद आपको कितना पैसा चुकाना पड़ेगा, यानी कि ड्यू डेप्ट चार साल बाद क्या अमाउंट हो जाएगा। अगर आप तीस हजार रुपए किसी लाला जी से उधार लोगे आठ परसेंट के सिंपल इंटरेस्ट से, तो चार साल बाद कितना चुकाना पड़ेगा मेरे प्यारे भाई? देखिए प्रिंसिपल तो आपको देना ही देना है बच्चों तीस हजार रुपए, अगर एक साल का ब्याज भाई आठ परसेंट है, आठ परसेंट, तो चार साल का ब्याज बत्तीस परसेंट होगा ना, एक साल में आठ परसेंट ब्याज, चार साल में बत्तीस परसेंट, तो तीस हजार रुपए का बत्तीस परसेंट आपको ब्याज चुकाना होगा छियानवे सौ रुपए, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज। तो यानी कि चार साल बाद अगर आपको अपना कर्जा उतारना है तो उनतालीस हजार छह सौ रुपए पे करना होगा, थ्री नाइन सिक्स डबल जीरो। ये बात समझ में आ गई है, सिंपल सी बात। अब आपने बोला भाई इत-, इतना पैसा मैं इकट्ठा नहीं दे पाऊंगा, लाला जी कुछ रहम करो, किस्त बांध दो। लाला जी बोलेंगे ठीक है, बता कैसी किस्त बांधू, तो आप कहोगे सर फोर इक्वल ईयरली इंस्टॉलमेंट में आपका पैसा चुकाऊंगा, एक साथ नहीं दूंगा, फोर इक्वल ईयरली इंस्टॉलमेंट में मैं आपका पैसा दूंगा। और यहां पे ब्याज कंपाउंड टेस्ट नहीं है, सिंपल इंटरेस्ट है ब्याज, फोर इक्वल ईयरली इंस्टॉलमेंट में दूंगा। तो आप मुझे बताओ ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या होगी, ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू मेरे दोस्तों क्या होगी, ये आपको बताना है कि प्रत्येक किस्त कितने रुपए की होनी चाहिए बच्चों, प्रत्येक किस्त। अब सुनना मेरे प्यारे भाइयों, आपको उनतालीस हजार छह सौ रुपए के कर्जे को खत्म करना है। आपके माथे में जो आपके सर के ऊपर जो कर्ज है वो उनतालीस हजार छह सौ रुपए का है, प्रिंसिपल प्लस ब्याज मिलाकर ये खत्म करना है। आपने बोला एक साथ नहीं दूंगा, एक इंस्टॉलमेंट में दूंगा, हर साल के एंड में थोड़ा थोड़ा पैसा जमा करता रहूंगा। ठीक है भाई। देखिए अगर यहाँ पे डाटा आसान है जैसे आठ परसेंट तो सौ मान के कर लेंगे, डाटा टिपिकल होता तो फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके करते। तो मैंने मान लिया कि माना ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू सौ है, माना ईच इंस्टॉलमेंट की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों वो कितनी है, हंड्रेड है। माना ईच इंस्टॉलमेंट की जो वैल्यू है वो कितनी है प्यारे भाई, हंड्रेड यूनिट है, सौ यूनिट। मैंने ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू को हंड्रेड यूनिट मान लिया। क्लियर? आप बोलोगे जी सर। मेरे प्यारे भाई ये है टाइम जहां आपने कर्जा लिया है और ये है वो टाइम मेरे दोस्तों जहां आपको कर्जा खत्म करना है, यानी कि चार साल। मेरे प्यारे भाई एक साल बाद, फिर उसके एक साल बाद, फिर उसके एक साल बाद और आखिरी के एक साल बाद आप अगर आज तीस हजार रुपए का कर्जा लाए हो तो पहली किस्त आप तुरंत पे नहीं करोगे, पहले किस्त पे करोगे एक साल के बाद, दूसरी किस्त उसके एक साल के बाद, तीसरी किस्त उसके एक साल के बाद, चौथी किस्त उस पर चार साल के बाद। तीस हजार का बत्तीस परसेंट छियानवे सौ होता है। मनीष ये भी नहीं आता, क्या पढ़ाई कर रहे हो तुम। जैसे ही आप आखिरी किस्त पे करते हो कर्जा खत्म हो जाता है। सुनो मेरे प्यारे भाई, ब्याज की दर कितनी है बच्चों, आठ परसेंट। ब्याज की दर कितनी, आठ परसेंट। आप बोलोगे हाँ जी सर। एक साल के बाद आपने लाला जी को सौ रुपए उधार दिए, एक साल के बाद सॉरी आपने लाला जी को सौ रुपए की किस्त दे दी कि ये लो लाला जी सौ रुपए। ध्यान सुनना, आपने लाला जी से तीस हजार रुपए का कर्जा लिया, ब्याज की दर बोली लाला जी हाँ आठ परसेंट पर एनम का सिंपल इंटरेस्ट मैं दूंगा, चार साल का टाइम है, तेरा जो कर्जा हो जाएगा तीस हजार पे एक साल में आठ परसेंट, चार साल में बत्तीस परसेंट ब्याज हो जाएगा, तीस हजार का बत्तीस परसेंट छियानवे सौ रुपए ब्याज हो जाएगा, अमाउंट ये। तो लाला जी आपको उनतालीस हजार छह सौ रुपए की पर्ची बना के दे देंगे कि तुझे इतना कर्जा चुकाना है। पैसा आपको चुकाना है चार साल बाद, इतना उनतालीस हजार छह सौ चार साल बाद चुकाना है। आप लाला जी के पास एक साल बाद ही पहुंच गए, ये लो लाला जी सौ रुपए। तो आप लाला जी की दुकान पे खड़े रहोगे, लाला जी पैसा तो चार साल बाद देना था, आपको एक साल बाद ही दे रहा हूं, तीन साल पहले ही दे रहा हूं आपको पैसा। तो इस तीन साल पे तो आप दूसरे ग्राहक से ब्याज कमा लोगे, तीन साल का ब्याज आप मुझसे मत लो, ये तीन साल का ब्याज आप मुझसे मत लो, किसी दूसरे ग्राहक से कमा लो। आपने जो पैसा लाला जी को सौ रुपए दिया है, तीन साल बाद इसकी कीमत कितनी होगी? अगर सौ रुपए आपने लाला जी को दिया, इस पे तीन साल का ब्याज लगेगा, एक साल का ब्याज आठ परसेंट है, तीन साल का ब्याज चौबीस होगा, एक सौ चौबीस हो जाएगी। यानी कि पहले किस्त पे तीन साल का ब्याज मिल जाएगा भैया आपको चौबीस, ट्वेंटी फोर। बात समझ में आ गई? आपने पैसा सौ जमा करा एक साल के बाद, लेकिन चार साल के बाद जब डिस्कशन होगा, आप अपना बातचीत खत्म करेंगे तो आप कहोगे लाला जी मैंने आपको तीन साल पहले सौ रुपए दिए थे, लेकिन आज उसकी कीमत एक सौ चौबीस है लाला जी, क्योंकि तीन साल मैंने आपको तीन साल पहले दे दिए थे, आपने तो मेरा नाम रामू, आपने तो श्यामू को दे दिए वो दोबारा उधार, उससे चौबीस रुपए ब्याज कमा लिया। तो मैं यही कहना चाहता हूं कि पैसा किस टाइम पर किसके पॉकेट में है, यह डिपेंड करना डेट बाद डिपेंड करती है। तो अगर मेरे प्यारे भाई सौ रुपए है, तीन साल बाद वही पैसा एक सौ चौबीस हो जाएगा। अब इसके एक साल के बाद फिर से लाला जी ने सौ की किस्त दी, इसके एक साल के बाद फिर से लाला जी ने सौ की किस्त दी, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो इस सौ की किस्त पे दो साल का ब्याज मिलेगा, दो साल का, एक साल का ब्याज आठ परसेंट, आठ परसेंट ब्याज मतलब सौ पे आठ का ब्याज, तो दो साल पे कितना ब्याज होगा सोलह, सिक्सटीन। आप बोलोगे जी सर। तो यानी कि मेरे दोस्तों जब फाइनल डिस्कशन करोगे तो ये सौ जो है आपके एक सौ सोलह बन जाएंगे, यानी कि दूसरी किस्त पे आपको दो साल का ब्याज मिलेगा सोलह। अरे एक ब्याज की दर आठ परसेंट है भाई, एक साल का ब्याज आठ है तो तीन साल का ब्याज चौबीस होगा, दो साल का ब्याज सोलह होगा। पढ़ते क्यों नहीं हो यार सारी इंफॉर्मेशन को? आपने तीन साल के बाद फिर सौ रुपए की किस्त जमा करी, तीन साल के बाद थर्ड ईयर के एंड में फिर से आपने सौ रुपए किस्त जमा करी, आप बोलोगे जी सर। तो ये पैसा लाला जी को आपको चार साल के एंड में कर्जा खत्म होना था, आप तीसरे साल के एंड में सौ का नोट लेके पहुंच गए, लो लाला जी सौ रुपए, तो इस पे एक साल का ब्याज लगेगा कि नहीं? आप बोलोगे हाँ सर इस पे एक साल का ब्याज लगेगा आठ, तो सौ रुपए एक साल बाद एक सौ आठ हो जाएंगे, आप बोलोगे हाँ जी सर। तो जो सौ रुपए है मेरे प्यारे भाई, थर्ड ईयर के एंड में आपने सौ रुपए की किस्त जी जमा करी, इस पे आपको एक साल का ब्याज मिलेगा आठ। आप बोलोगे हाँ जी सर, कोई प्रॉब्लम नहीं। जिसको नहीं समझ में आया वो रट लो, इससे ज्यादा एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, 99% बालक रट ही रहे हैं, ठीक है भाई। फिर आप चौथी किस्त पे करते हो मेरे दोस्तों चार साल में, चौथी किस्त पे करते हो चार साल के एंड में। जैसे ही आप चौथी किस्त देते हो कर्जा खत्म हो जाता है, यानी कि चौथी किस्त पे कोई ब्याज नहीं मिलता। आपने चौथी किस्त जमा करी मेरे दोस्तों हंड्रेड रुपीस की, चौथी किस्त आपने जैसी दी आपका कर्जा खत्म हो गया, उस पे कोई ब्याज आपको नहीं मिलता, इंस्टेंट आपका कर्जा खत्म हो जाता है, तो चौथी किस्त पे कोई ब्याज नहीं मिलता। तो आपने समय लिया था मेरे दोस्तों चार साल, तो पहली किस्त पे तीन साल का ब्याज मिलना है, दूसरी किस्त पे दो साल का ब्याज मिलना है, तीसरी किस्त पे एक साल का ब्याज मिलना है, भाई चौथी किस्त पे कोई ब्याज नहीं मिलेगा। तो मेरे दोस्तों आपने पैसा तो सौ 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 चार सौ दिया, आपने पैसा तो मेरे दोस्तों सौ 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 करके चार सौ ही जमा किया है, लेकिन लाला जी के बही खाते में पैसा हो कितना जाएगा? सोलह आठ चौबीस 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 अड़तालीस, चार सौ अड़तालीस यूनिट, फोर फोर्टी एट यूनिट हो जाएगा मेरे दोस्तों चार सौ अड़तालीस यूनिट। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही समझ गया। आपने पैसा तो सौ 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 की चार ही किस्तें दी हैं, लेकिन जब आप चार साल बाद फाइनल डिस्कशन करोगे तो आप ये कहोगे लाला जी मैंने आपको ना तीन साल पहले सौ दिए थे, आज वो एक सौ चौबीस बन चुके, मैंने आपको दो साल पहले सौ दिए थे, आज वो एक सौ सोलह बन चुके। लाला जी मैंने आपको एक साल पहले सौ दिया था, आज वो एक सौ सोलह बन, एक सौ आठ बन चुका है। लाला जी मैं आपको ये सौ रुपए दे रहा हूं, ये तो सौ ही है, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरा कर्जा उतारो, खत्म करो। तो यानी कि कुल मिला के आपने सौ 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 की चार किस्त दी है, लेकिन कर्जा मेरे प्यारे भाई आपने उतारा है चार सौ अड़तालीस के बराबर। तो चार सौ अड़तालीस का आपने कर्जा उतारा है, सौ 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 की चार ही किस्तें दी हैं। कर्जा आपके ऊपर है कितना? उनतालीस हजार छह सौ रुपए का। तो चार सौ अड़तालीस की वैल्यू उनतालीस हजार छह सौ रुपए की है। आपके ऊपर पर्ची कितनी बना के दी थी उन्होंने? उनतालीस हजार छह सौ की। तो चार सौ अड़तालीस की वैल्यू उनतालीस हजार छह सौ है। तो ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू आपको निकालें, एक यूनिट की वैल्यू होगी, एक यूनिट की वैल्यू होगी उनतालीस हजार छह सौ बटे चार सौ अड़तालीस। सौ यूनिट की वैल्यू आपसे पूछे मल्टीप्लाई बाई सौ, आप बोलोगे हाँ जी सर। तो ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू ये आएगी मेरे प्यारे भाई। यहां से इसको कैलकुलेट करो जरा कितना आ रहा है, उनतालीस हजार छह सौ डिवाइडेड बाई चार सौ अड़तालीस इंटू हंड्रेड, eight eight three nine rupees. तो प्रत्येक किस्त की जो वैल्यू है वो एट एट फोर जीरो रुपीज आएगी अप्रोक्स। अप्रोक्स मान लेते हैं आठ, आठ हजार आठ सौ चालीस रुपए। तो ईच किस्त की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों वो अप्रोक्स लगभग आठ हजार आठ सौ चालीस रुपए होगी।
अगर आठ हजार आठ सौ चालीस रुपए की चार किस्त दी है मेरे दोस्तों, आठ हजार आठ सौ चालीस की चार किस्त दी है, तो आपने टोटल कितना पैसा पे किया? अभी आठ हजार आठ सौ चालीस की चार किस्त हैं, तो आपने टोटल पैसा जो पे किया आठ हजार आठ सौ चालीस का चार गुना पैंतीस हजार तीन सौ साठ रुपए मेरे दोस्तों आपने पे किया। पैंतीस हजार तीन सौ साठ रुपए आपने लाला जी को जमा किया केवल, यानी कि आपने लाला जी को ब्याज तीस हजार रुपए उधार लिया था, पैंतीस हजार तीन सौ साठ रुपए चुकाना पड़ा, केवल पांच हजार तीन सौ साठ रुपए ही आप पे ब्याज लगा। एक्चुअल में अगर आप चार साल बाद इकट्ठा पैसा देते ना, अगर आप चार साल बाद इकट्ठा पैसा देते तो आप पे आठ हजार रुपए पे ब्याज लगता छियानवे सौ रुपए। लेकिन आप हर साल थोड़ा थोड़ा करके जमा करते रहे तो लाला जी के पास टाइम से पहले पैसा पहुंच रहा है। उस ला, उस पैसे को लाला जी जो टाइम से पहले पहुंच जा रहा है पैसा, उसी पैसे को लाला जी दूसरे ग्राहक को देके अपना ब्याज बना ले रहे हैं। तो आपको पांच हजार तीन सौ साठ रुपए ब्याज देना पड़ा जो पहले छियानवे सौ रुपए हो रहा था। तो लाला जी का भी फायदा और आपका भी फायदा, दोनों का फायदा है। यह है पूरी कहानी, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, हर एक बच्चे को समझ में आ गया है। अब हम इस पे बेस सवाल करेंगे मेरे दोस्तों, ठीक है। ये इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है। जो सॉल्यूशन है इंस्टॉलमेंट का मेरे प्यारे भाई, ये पूरा कंसेप्ट है जो आपके सामने लिखा हुआ, पूरा एग्जाम्पल। सॉल्यूशन केवल इतना सा है जो कॉर्नर में लिखा हुआ है ग्रीन वाला। इतनी बात को समझाने के लिए मुझे इतना कुछ बताना पड़ा आपको, ठीक है भाई। अब भी नहीं समझ में आया तो आप इसको स्किप कर दें, केवल सवाल पे फोकस करें। सवाल नंबर है पंद्रह। मैं आपसे सवाल करवाऊंगा मेरे दोस्तों, जवाब दीजिएगा दोस्त। करो। What annual installment will discharge a debt of दस हजार सात सौ पचास due in four years at the rate of five percent simple interest? पांच परसेंट साधारण ब्याज की दर से चार साल में दस हजार सात सौ पचास रुपए की राशि दे है। ये डायरेक्ट मेरे दोस्तों कर्जा नहीं है, आपने दस हजार सात सौ पचास कर्जा नहीं लिया, ये डायरेक्ट एग्जामिनर ने आपको ड्यू डेप्ट ही बताया है कि भाई चार साल में आपको इतना कर्जा क्लियर करना है। आपने दस हजार सात सौ पचास का कर्जा नहीं लिया था बच्चों, लाला जी ने आपको पर्ची बना के दे दी दस हजार सात सौ पचास चुकाना, तो ये चार साल बाद डायरेक्ट ड्यू डेप्ट दिया है। वार्षिक किस्त क्या होगी? ब्याज की दर है पांच परसेंट, कितनी है? चार वर्ष में। तो मेरे दोस्तों डाटा आसान है, मैंने मान लिया कि हर किस्त की वैल्यू सौ है। पहली किस्त एक साल के बाद, दूसरी दो साल के बाद, तीसरी तीन साल के बाद, चौथी चार साल के एंड में। अगर ब्याज की दर पांच परसेंट है तो पहली किस्त पे तीन साल का ब्याज लगेगा पंद्रह, चौथी किस्त पे दो साल का ब्याज लगेगा दस, तीसरी किस्त पे एक साल का ब्याज लगेगा पांच, चौथी किस्त पे कोई ब्याज नहीं लगेगा। इसका मतलब ये कितना हो गया टोटल? तो आपका जवाब होगा सर ये टोटल हो गया चार सौ।
तीस, फोर थर्टी यूनिट, चार सौ तीस का कर्जा आप चुका लोगे। चार सौ तीस की वैल्यू सवाल में दस हजार सात सौ पचास रुपए दी है। बताओ कितने गुना, जीरो से जीरो, तैतालीस दूनी छियासी मेरे दोस्तों, और ये आपका पांच बार चला जाएगा पच्चीस। एक यूनिट की वैल्यू पच्चीस है तो ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या आएगी, हंड्रेड, सौ यूनिट, तो सौ की वैल्यू मेरे दोस्तों पच्चीस सौ रुपए आएगी। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड इस सवाल का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है ना, बेसिक सवाल है लेकिन इसके ये आता सबको है। अगर आप मार्केट में जाओगे तो सत्तर अस्सी परसेंट बालक इस सवाल को सॉल्व कर लेंगे, लेकिन पता किसी को कुछ नहीं कि कैसे इंस्टॉलमेंट काम करती है। थोड़ा सा भी एग्जामिनर ने घुमाया तो वो घूम जाएंगे, भाई रट रखा है ऐसे ऐसे कर लेना। क्यों होता है तीन साल का ब्याज, कैसे इंस्टॉलमेंट पे की जाती है, ड्यू डेप्ट क्या है, कुछ नहीं पता उनको। ठीक है जी, अगला सवाल, सवाल नंबर है आपके सामने सोलह, ये बताइएगा जल्दी से बताइए। अब थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल आने लगे हैं इंस्टॉलमेंट के, आपको प्रीवियस में बहुत सवाल मिल जाएंगे, थोड़े ज्यादा कैलकुलेटिव हैं। बत्तीस हजार चार सौ रुपए चुकाने हैं आपको छह साल के बाद। यदि छह इक्वल इंस्टॉलमेंट में आपको देने तो आपसे पूछा है इस ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या होगी। अगर ब्याज की दर रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट पर एनम है, ब्याज की दर आठ प्रतिशत पर एनम है, डाटा आसान है। मैंने ये मान लिया मेरे दोस्तों कि ईच इंस्टॉलमेंट सौ की है, हंड्रेड की। ईच इंस्टॉलमेंट कितनी है मेरे दोस्तों, हंड्रेड की है, सौ सौ की है प्रत्येक इंस्टॉलमेंट। आप बोलोगे हाँ सर। ब्याज की दर आठ परसेंट, आपको छह साल बाद, छह साल बाद बत्तीस हजार चार सौ रुपए देने हैं। ये आपका ड्यू डेप्ट डायरेक्ट बताया, अगर ड्यू डेप्ट ना बताया हो तो पहले आपको ड्यू डेप्ट निकालना होगा। ठीक है भाई, ब्याज की दर आठ परसेंट है तो पहले टाइम छह साल है तो पहले किस पे पांच साल का ब्याज लगेगा चालीस। अभी एक साल का ब्याज अगर आठ परसेंट है, दूसरी किस पे चार साल का ब्याज लगेगा बत्तीस। एक साल का ब्याज आठ है, इस पे तीन साल का ब्याज लगेगा चौबीस, इस पे दो साल का ब्याज लगेगा सोलह, इस पे एक साल का ही ब्याज लगेगा आठ, और इस पे कोई ब्याज नहीं लगेगा जीरो, कोई ब्याज इस पे नहीं लगेगा, है ना। छह साल समय तो पहले किस पे पांच साल का, फिर चार साल का, तीन दो एक साल का, तो यानी कि टोटल आपने कितना कर्जा उतारा छह सौ, और इन सबको देखेंगे चालीस बत्तीस चौबीस तो एवरेज है मेरे दोस्तों एक सौ बीस, है ना। ये एपी तो बन गई बच्चों, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन तो बन गई, बीच की संख्या चौबीस है, ये एवरेज आ जाएगा, पांच संख्या है तो सम आ जाएगा एक सौ बीस, तो छह सौ और इन सबको जोड़ेंगे एक सौ बीस, सात सौ बीस, सेवन ट्वेंटी के आप कर्जे को उतारेंगे। सेवन ट्वेंटी की ही वैल्यू सवाल में बत्तीस हजार चार सौ रुपए दोस्तों दी हुई है।
कितने गुना, जीरो से जीरो कट गया, अठारह चौक बहत्तर, ये आपका 180 बार चला जाएगा। चार की वैल्यू 180 है यानी कि 45 गुना, तो एक यूनिट की वैल्यू पैंतालीस रुपए आ गई, 45। तो आपसे पूछा ईच इंस्टॉलमेंट 100 यूनिट की वैल्यू, तो 100 यूनिट की वैल्यू पैंतालीस रुपए है। यही इस सवाल का आंसर है। मुझे लगता है सभी बच्चे समझ पाए। कैलकुलेटिव भी आएगा लेकिन तरीका यही रहेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सवाल नंबर है बच्चों, ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई, नेक्स्ट 17। उल्टा क्वेश्चन अगर आपसे एग्जामिनर ने पूछ लिया, बनाओ जरा। द एनुअल पेमेंट ऑफ नौ सौ रुपए, नौ सौ रुपए की जो एनुअल पेमेंट है वो पांच साल में मेरे दोस्तों पंद्रह परसेंट, हिंदी में दस लिखा है, दस नहीं है पंद्रह ही है मेरे दोस्तों। पांच साल में पंद्रह परसेंट की रेट ऑफ इंटरेस्ट से कितने कर्जे को चुकाएगी, ये पूछा है आपसे। देखो ध्यान सुनेगा, नौ सौ रुपए की आप हर साल एनुअल पेमेंट कर रहे हो, किस्त दे रहे हो, तो पांच साल में पंद्रह परसेंट पर एनम का जो सिंपल इंटरेस्ट चल रहा है कितने अमाउंट के आपके डेब्ट को डिस्चार्ज करेगी। तो भैया डाटा आसान है, सौ सौ की मेरे दोस्तों आप पांच किस्तें देते हो, मैंने मान लिया कि हर किस्त सौ की है, हर किस्त हंड्रेड की आप दे रहे हो। ब्याज की दर समय कितना है, पांच साल, ब्याज की दर पंद्रह परसेंट है, तो पहली किस्त पे चार साल का ब्याज लगेगा। अगर टोटल पांच साल है, पहली किस्त पे चार साल का ब्याज, पंद्रह चौका साठ, इस पे तीन साल का पैंतालीस, इस पे दो ताल, दो साल का तीस, इस पे एक साल का पंद्रह, इस पे कोई ब्याज नहीं, जीरो। तो आपका इतना कर्जा उतरेगा जो कि कितना आएगा मेरे दोस्तों, पांच सौ, पांच सौ साठ और ये आपका साठ और ये तीस, सेवन फिफ्टी। तो सात सौ पचास का आपका मेरे दोस्तों कर्जा उतरेगा, सेवन फिफ्टी। आप बोलोगे जिस ईच इंस्टॉलमेंट यहाँ पे नौ सौ रुपए की, जबकि मैंने ईच इंस्टॉलमेंट को क्या माना है सौ, तो सौ की वैल्यू मेरे दोस्तों यहाँ पे नाइन हंड्रेड रुपीज है, नौ गुना, तो सेवन फिफ्टी की वैल्यू भी नौ गुना होगी मेरे दोस्तों। ठीक है भाई, पांच सौ ये छह सौ पचास आएगा, सॉरी सिक्स फिफ्टी आएगा मेरे प्यारे भाई, सिक्स फिफ्टी, पांच सौ ये ना और ये वन फिफ्टी, सिक्स फिफ्टी के वैल्यू नौ गुना तो अट्ठावन सौ पचास रुपए। डी ऑप्शन इसका आंसर है। बड़ा बेसिक सवाल था ये, ये बताइएगा। अगला सवाल करो जी बच्चों। अब आपके मन में डाउट आ रहा होगा ना सर मंथली इंस्टॉलमेंट का सवाल आता है तो उसको कैसे करेंगे, तो भाई साहब आप मंथली इंस्टॉलमेंट का भी सवाल कर सकते हो, टेंशन ना लिया करो बिल्कुल भी, ठीक है। ये बताओ, जैसे एक आर्टिकल अवेलेबल है पच्चीस सौ रुपए कैश या फिर पांच सौ बीस रुपए कैश डाउन पेमेंट, जिसको फॉलो करेंगी चार equal monthly instalment, rate of interest पच्चीस परसेंट पर एनम है, तो आपसे पूछा है मंथली इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या होगी। सवाल समझे? देखिए सवाल में कुछ नहीं बोला गया है तो हम सिंपल इंटरेस्ट मान के चलेंगे, ठीक है भैया। सुनिएगा बच्चों, अगर आपको एक वस्तु खरीदनी है तो या तो पच्चीस सौ रुपए कैश पेमेंट करो।
या फिर ये मेरे दोस्तों पच्चीस रुपए की वस्तु है, और या फिर दूसरा तरीका कि पांच सौ बीस रुपए कैश डाउन पेमेंट कर लो और बाकी की किस्त बंधवा लो। तो पच्चीस सौ में से बच्चों पांच सौ बीस आप घटा लीजिए तो कितना होगा मेरे प्यारे भाई, ये आ जाएगा आपका उन्नीस सौ अस्सी रुपए। तो उन्नीस सौ अस्सी रुपए की मेरे दोस्तों क्या करेंगे आप, किस्त बंधवा लेंगे उन्नीस सौ अस्सी रुपए की। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल से, इतने पैसे की आप किस्त बंधवा लेंगे, टुकड़ों में जमा करेंगे। और आप जमा करोगे मेरे दोस्तों चार महीनों में, चार मासिक में, चार मंथ में आप मेरे दोस्तों जमा करोगे, फोर मंथली किस्त बंधवाओगे। ब्याज की दर मेरे दोस्तों पच्चीस परसेंट है, ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये बात समझे? आप बोलोगे जी सर। अगर ब्याज की दर पच्चीस परसेंट एनम है तो महीने की किस्त क्या होगी भैया? महीने में ब्याज की दर अगर एक साल में पच्चीस परसेंट ब्याज है तो एक महीने में कितना होगा? पच्चीस परसेंट बटे बारह पर मंथ, ये आपका ब्याज आएगा। ब्याज अगर एक साल में पच्चीस परसेंट है तो पर मंथ कितना ब्याज होगा? पच्चीस बटे बारह। पच्चीस परसेंट एक बटे चार है, ये बारह भी आ रहा है, एक बटे अड़तालीस, तो ब्याज की जो दर है वो पर मंथ एक बटे अड़तालीस है, एक बटे अड़तालीस है मेरे दोस्तों ब्याज की दर पर मंथ। सुनना मेरी बात को ध्यान से, पर मंथ जो ब्याज है आपका एक बटे अड़तालीस है। मतलब क्या हुआ मेरे दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि अगर अड़तालीस रुपए आपका मेरे दोस्तों प्रिंसिपल है तो उस पे एक मंथ का जो ब्याज है वो वन है ना। डाटा अगर देखो पच्चीस बटे बारह तो बहुत टिपिकल रेट है ना, तो इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना आसान है, एक बटे अड़तालीस। तो अड़तालीस रुपए का अगर आपका प्रिंसिपल है तो एक मंथ का ब्याज एक होगा, ये मतलब है बच्चों इस बात का। अच्छा मेरे दोस्तों, इस सवाल में ड्यू डेप्ट नहीं दिया गया है, बढ़िया सवाल है, तो पहले आपको यहां से ड्यू डेप्ट निकालना होगा। पच्चीस सौ रुपए की वस्तु थी, आपने पांच सौ बीस कैश डाउन पेमेंट कर लिया, उन्नीस सौ अस्सी रुपए का आपके उन्नीस सौ अस्सी रुपए का आपने कर्जा लिया। लाला जी चार महीने, अरे पच्चीस सौ में से पांच सौ बीस घटाओगे तो यही तो आएगा। हद गधा बालक हो यार। चलिए चार महीने बाद आपने कर्जा उन्नीस सौ अस्सी रुपए का लिया है, मुझे बताओ चार महीने बाद ये कितना हो जाएगा आपका कर्जा? चार महीने बाद अमाउंट क्या हो जाएगा ये बताओ बच्चों, कितना अमाउंट हो जाएगा चार महीने बाद? कर्जा आपने उन्नीस सौ अस्सी रुपए का लिया है, लेकिन ये चार महीने बाद हो कितना जाएगा? ब्याज की जो दर है वो एक महीने में एक बटे अड़तालीस ब्याज है, एक महीने में एक बटे अड़तालीस, चार महीने में ब्याज होगा चार गुना एक बटे बारह, चार महीने में एक बटे बारह ब्याज है तो अमाउंट कितना हो जाएगा? तेरह बटे बारह। अरे भैया ब्याज अगर एक बटे बारह हो गया तो अमाउंट कितना हो जाएगा? वन प्लस एक बटे बारह, तेरह बटे बारह गुना। तो ये मेरे दोस्तों आपका हो गया ड्यू डेप्ट, यानी कि चार महीने के बाद लाला जी आपको इतने रुपए की पर्ची बना के दे देंगे कि आपको ये चुकाना है। अड़तालीस कैसे? अरे भाई पच्चीस परसेंट एक बटे चार आ रहा है, बटे बारह है तो एक, एक बटे चार, एक बटे बारह, एक बटे अड़तालीस नहीं हो गया?
हद होती है। एक महीने का ब्याज एक बटे अड़तालीस है तो चार महीने का ब्याज पच्चीस बटे बारह परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने पर एक बटे अड़तालीस आता है। चार महीने का ब्याज होगा जी एक बटे बारह, चार महीने बाद अमाउंट कितना होगा तेरह बटे बारह। तो ये आपका ड्यू डेप्ट है, पहले आपने ड्यू डेप्ट निकाला, क्लियर। अब आपसे पूछा है मंथली इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या होगी। देखिए यहां जो डाटा था पहले, अभी तक जो हमने सवाल के लिए वहां रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत इजी था, पांच परसेंट आठ परसेंट। यहां रेट ऑफ इंटरेस्ट है क्योंकि पर मंथ है पच्चीस बटे बारह, पच्चीस बटे बारह अपने आप में खतरनाक नंबर है, लेकिन उसकी फ्रैक्शन इजीली बनी एक बटे अड़तालीस। तो यहां पे मैं जो सवाल सॉल्व करूंगा इंस्टॉलमेंट को सौ नहीं मानूंगा, अड़तालीस मानूंगा। मैंने माना कि माना ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू अड़तालीस है, माना ईच इंस्टॉलमेंट की जो वैल्यू है वो 48 यूनिट है, ईच इंस्टॉलमेंट का 48 यूनिट मान लीजिए, बटे 48 आ रहा है ना, ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू को 48 मान लीजिए। आप बोलोगे जी सर कितनी इंस्टॉलमेंट पैसा चुकाओगे चार मंथली इंस्टॉलमेंट में, तो पहली इंस्टॉलमेंट 48 यूनिट की, दूसरी इंस्टॉलमेंट 48 यूनिट की, तीसरी इंस्टॉलमेंट 48 यूनिट की, चौथी इंस्टॉलमेंट भी 48 यूनिट की। आप बोलोगे हाँ जी सर समझ गया। पहली किस्त पे चार मंथली है, मंथली इंस्टॉलमेंट चल रही है, पहली किस्त पे तीन महीने का ब्याज मिलेगा। दूसरी, भैया ये देखो ना, चार मंथली इंस्टॉलमेंट दे रहे हो, पहली एक महीने के बाद, दूसरी एक महीने के बाद, तीसरी उसके एक महीने के बाद, चौथी उसके एक महीने के बाद। तो पहली किस्त पे तीन महीने का ब्याज मिलेगा, दूसरी पे दो महीने का, इस पे एक महीने का ब्याज मिलेगा। ब्याज की जो दर है पच्चीस बटे बारह परसेंट पर मंथ है, यानी कि एक बटे अड़तालीस, अड़तालीस पर एक महीने का ब्याज वन है, एक महीने का ब्याज वन है, तो तीन महीने का ब्याज कितना होगा, तीन होगा। दो महीने का ब्याज कितना होगा, दो होगा। इस पे एक महीने का ब्याज वन होगा। चौथी किस्त पे कोई ब्याज नहीं मिलेगा, जीरो ब्याज आपको मिलेगा, जीरो। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। हाँ जी रजत, रेट ऑफ इंटरेस्ट की परिभाषा पढ़ के आओ शुरू से, आप देखो CI SI के पहला लेक्चर। अड़तालीस पे तीन महीने का ब्याज, बेटा ब्याज की दर पच्चीस बटे बारह परसेंट है, फ्रैक्शन में एक बटे अड़तालीस, एक बटे अड़तालीस ब्याज की दर है, मतलब क्या है कि अड़तालीस रुपए पर एक महीने का ब्याज वन है, पर मंथ है ब्याज की दर। तीन महीने का ब्याज तीन होगा, दो महीने का ब्याज दो, एक महीने का ब्याज एक, जीरो महीने का कोई ब्याज नहीं है इस पे जीरो। तो आप कितना कर्जा उतारोगे भाई, अड़तालीस चौका एक सौ बानवे, तीन दो पांच एक छह, वन नाइनटी एट यूनिट। तो आप वन नाइनटी एट यूनिट का कर्जा यहां से उतार दोगे, अड़तालीस चौका एक सौ बानवे छह, वन नाइनटी एट। आप कर्जा उतार रहे हो मेरे दोस्तों इतना, वन नाइनटी एट यूनिट की वैल्यू सवाल में आपको ये दिए, बताओ कितने गुना, तो आप कहोगे सर वन नाइनटी एट से दस बार जा रहा है ये, 130 बटे बारह गुना 130 बाई ट्वेल्व। आप बोलोगे हाँ जी सर, एक यूनिट की वैल्यू 130 बटे बारह रुपए एक यूनिट की वैल्यू। तो आपसे पूछा मासिक किस्त बताओ, मंथली इंस्टॉलमेंट, तो मंथली इंस्टॉलमेंट 48 यूनिट, तो 48 यूनिट की वैल्यू क्या आएगी भाई, 48 गुणा 130 बटे बारह रुपए। आप बोलोगे हाँ जी सर। यहाँ तक किसी बच्चे को कोई समस्या नहीं है। बारह चौका अड़तालीस, तेरह चौका बावन, पांच सौ बीस रुपए सवाल का आंसर है। ऑप्शन नंबर यहां से ए करेक्ट है। A scooty can be bought for thirty thousand rupees in cash और ninety four hundred in cash down, cash advance payment, followed by four monthly installment. Monthly installment या तो तीस हजार रुपए नगद दो स्कूटी ले आओ, या चौरानवे सौ रुपए की कैश पेमेंट करो और बाकी की चार मंथली इंस्टॉलमेंट बनवा लो। तो आपसे पूछा ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू क्या होगी, पंद्रह परसेंट पर एनम का सिंपल इंटरेस्ट है। बताओ बच्चों, ऑप्शंस आपके सामने हैं भाई। तीस हजार रुपए में से चौरानवे सौ रुपए तो आपने कैश डाउन पेमेंट कर लिए, तो आपने कर्जा कितने का लिया, जब आप घटाओगे तो ये आएगा मेरे दोस्तों बीस हजार छह सौ रुपए का। बीस हजार छह सौ रुपए का मेरे दोस्तों आपने कर्जा लिया है, बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं। ब्याज जो है एक साल में पंद्रह परसेंट आप मंथली किस्त बनवा लो, तो मंथली कितना ब्याज है, पंद्रह बटे बारह परसेंट। एक साल में बारह महीने होते हैं, बारह महीने में पंद्रह परसेंट ब्याज है, एक महीने में होगा पंद्रह बटे बारह परसेंट पर मंथ, ये आपका ब्याज आ गया। इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना बेटा, पंद्रह बटे बारह परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे एक बटे सौ। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। पांच तिया पंद्रह और ये बीस बार चला जाएगा अभी, और ये तीन चौक बारह, यानी कि एक बटे मेरे दोस्तों अस्सी आ गया, वन बाई एट्टी। तो यहां तक किसी को कोई समस्या, पंद्रह परसेंट तीन बटे बीस होता है, तीन बटे बीस को बारह से भाग अगर आप देंगे तो एक बटे अस्सी आएगा। तो ब्याज की जो दर है वो वन बाई एट्टी पर मंथ, एक महीने का ब्याज वन होगा, अस्सी रुपए की धनराशि पर एक महीने का ब्याज वन होगा, ये इसका मतलब है। तो मेरे दोस्तों आप पैसा चुका रहे हो चार किस्तों में, चार मंथली किस्तों में, एक महीने का ब्याज एक बटे अस्सी है, एक महीने का ब्याज, चार महीने का ब्याज कितना होगा, एक बटे बीस, ये आएगा एक बटे बीस। चार महीने का ब्याज भैया, बारह महीने का ब्याज अगर पंद्रह परसेंट है बारह महीने का, तो चार महीने का ब्याज पांच परसेंट होगा, जिसको एक बटे बीस कहते हैं, एक बटे बीस ब्याज होगा। तो अमाउंट कितना आ जाएगा, इक्कीस बटे बीस, ये आपका अमाउंट होगा मेरे दोस्तों। ये है ड्यू डेप्ट। तो मैंने यहां से ड्यू डेप्ट निकाल लिया। अब इस ड्यू डेप्ट को कौन खत्म करेगा मेरे प्यारे, इस ड्यू डेप्ट को खत्म करेंगे आप चार किस्त देंगे। मैंने मान लिया ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू अस्सी है, ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू को अस्सी मान लिया, अस्सी अस्सी की आप चार किस्तें दोगे, अस्सी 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 की चार किस्तें दोगे, क्लियर है ना? आप बोलोगे हाँ जी सर। ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू को एट्टी मान लिया, पहले किस्त पे तीन महीने का ब्याज लगेगा तीन, दूसरी पे दो महीने का ब्याज लगेगा दो, तीसरी पे एक महीने का ब्याज लगेगा वन, इस पे कोई ब्याज नहीं लगेगा जीरो। ये कितना हो गया मेरे प्यारे भाई? तो आप कहोगे सर तीन सौ बीस और तीन दो पांच एक छह, तीन सौ छब्बीस।
तीन सौ बीस और छह, तीन सौ छब्बीस यूनिट आपने कर्जा उतारा, तीन सौ छब्बीस की वैल्यू ये। मैंने ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू को, प्रत्येक इंस्टॉलमेंट को मैंने अस्सी यूनिट मान लिया, एट्टी यूनिट। आप बोलोगे हाँ जी बहुत बढ़िया, तीन सौ छब्बीस यूनिट की वैल्यू ये बताओ कितने गुना, अभी दो से तो मेरे दोस्तों एक सौ तीन कट ही रहा है ना, ये इक्कीस, अभी इक्कीस एकम इक्कीस, छह इक्कीस छह एक सौ छब्बीस, सोलह, सोलह यूनिट की वैल्यू एक हजार तीस आई है मेरे दोस्तों। सोलह यूनिट की वैल्यू एक हजार तीस है तो अस्सी यूनिट की वैल्यू क्या होगी, पांच गुना, एक हजार तीस का पांच गुना यानी कि पांच हजार एक सौ पचास रुपए। ये सवाल है पांच हजार इक्कीस एकम इक्कीस, हाँ, कुछ गड़बड़ हो गया, इक्कीस एकम इक्कीस ग्यारह, नहीं गलत काट दिया हमने भैया, ठीक है भाई। बीस से मेरे दोस्तों ये आपका चला जाएगा जीरो से जीरो एक सौ तीन बार, तीन आठ चौक बत्तीस, तीन सौ बीस और छह तीन सौ छब्बीस हो रहा है, एक सौ तीन बार जाएगा मेरे प्यारे भाई ये, और तीन सौ छब्बीस की वैल्यू आ रही है, एक सौ तीन से तो कट ही नहीं रहा है, प्राइम नंबर है, इक्कीस से भी नहीं कट रहा। आंसर यहां से अप्रोक्स आ रहा है मेरे दोस्तों, तीन सौ छब्बीस यूनिट की वैल्यू आ रही है भाई। ये अमाउंट निकाला है बेटा रोहित, अमाउंट आंसर लगभग है, कोई बात नहीं। तीन सौ छब्बीस यूनिट की वैल्यू ये, एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी, एक यूनिट की वैल्यू होगी एक सौ तीन गुणा इक्कीस बटे तीन सौ छब्बीस, ये एक यूनिट की वैल्यू है। आपसे अस्सी यूनिट की वैल्यू पूछे, मल्टीप्लाई बाय अस्सी, ये इसका उत्तर आएगा। अस्सी यूनिट की वैल्यू आपसे पूछे तो एक सौ तीन गुणा इक्कीस गुणा अस्सी डिवाइडेड बाई थ्री ट्वेंटी सिक्स, तो आंसर आएगा एक सौ तीन गुणा इक्कीस डिवाइडेड बाई थ्री ट्वेंटी सिक्स इंटू एक जीरो भी रहेगा ना यहाँ पे, वन जीरो थ्री जीरो रहेगा, ठीक है भाई, इंटू एट हंड्रेड, फाइव थ्री जीरो सेवन। तो अप्रोक्स मेरे दोस्तों इसकी जो वैल्यू है लगभग आंसर है फाइव थ्री जीरो सेवन रुपी आ रहा है, जो कि अप्रोक्स में डी ऑप्शन है फाइव थ्री जीरो एट। खत्म।
ये लगभग आंसर है, लिखना चाहिए मेरे दोस्तों, एग्जैक्ट कट नहीं रहा है ये। 5308 मेरे दोस्तों लगभग इस सवाल का उत्तर आएगा। तो मुझे लगता है कि अब आप इस टाइप के सवालों को बहुत ही सरलता और सुगमता के साथ कर लेंगे। आप पूछोगे सर ये सरलता और सुगमता कौन है? कोई नहीं है बेटा, उन्हीं के साथ आपको सवाल करना होता है तो सवाल होते चले जाते हैं। इक्कीस बटे बीस कहां से आएगा आंसर प्लीज टेल। कई बार बता चुका भैया, ड्यू डेप्ट निकालने के लिए आप बताओ, अगर आपने बीस हजार छह सौ रुपए का कर्जा लिया है, ब्याज की दर पंद्रह परसेंट है, टाइम है चार महीने, एक साल में पंद्रह परसेंट ब्याज है, चार महीने में पांच परसेंट ब्याज होगा, पांच परसेंट एक बटे बीस ब्याज होगा, तो अमाउंट इक्कीस बटे बीस नहीं हो जाएगा, इसलिए इक्कीस बटे बीस से गुणा करिए। बीस हजार छह सौ में पांच परसेंट ब्याज ऐड करेंगे, ठीक है ना, कैलकुलेटिव है थोड़ा सा लेकिन हो जाएगा। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सवाल नंबर है भाई साहब इक्कीस और बाईस, दो क्वेश्चन है। अब यहां से रिवर्स क्वेश्चन पूछता हूं, ये मंथली इंस्टॉलमेंट निकालने का भी कर लिया, अगर आपसे रेट ऑफ इंटरेस्ट ही पूछ लिया जाए, मैं बाईसवां करवाऊंगा, इक्कीसवां आप मुझे करके बताओगे तो कैसे करेंगे? हालांकि ये सवाल कम आता है, जवाब दो जरा, बताओ आया किसी का? If the price of an article is नौ हजार, एक वस्तु का मूल्य नौ हजार है, यदि इस आर्टिकल को परचेस किया जाता है बाईस सौ रुपए के कैश डाउन पेमेंट और बाकी को पेड किया जाता है फाइव इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट में चौदह सौ चौदह सौ की अगले पांच महीनों के लिए, तो बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है एनुअली? क्या आपने करने की कोशिश की? नहीं। देखिए एक वस्तु का मूल्य नौ हजार, बाईस सौ रुपए आपने कैश डाउन पेमेंट कर दिया, तो यानी कि आपका कर्जा कितना बचा, सिक्सटी एट हंड्रेड रुपीज। तो सिक्सटी एट हंड्रेड रुपीज का मेरे दोस्तों आपके माथे पे कर्जा आ गया, सिर पे, इसी कर्जे को आप चुकाते हो। और इस कर्जे को चुकाने के लिए आप चौदह सौ चौदह सौ रुपए की पांच मंथली किस्त जमा करते हो, ठीक है ना। आप एक बात बताओ, आपके भैया अड़सठ सौ रुपए का मेरे प्यारे भाई आपके ऊपर कर्जा आया, चौदह सौ चौदह सौ की पांच किस्त दी, यानी कि आपने पैसा कितना पे किया, चौदह सौ चौदह सौ की पांच किस्त दोगे, सात हजार रुपए पे किया, कर्जा अड़सठ सौ था, पे आपने सात हजार रुपए किया है, दो सौ रुपए फालतू, तो दो सौ रुपए मेरे दोस्तों क्या है आपका ब्याज हो गया कि नहीं? आप बोलोगे हाँ जी सर यही दो सौ रुपए जो है ब्याज है, बिल्कुल सही बात है सर, दो सौ रुपए ही तो ब्याज है, ठीक है, यस सर नो। अब मेरे दोस्तों ध्यान सुनिएगा भैया, नौ हजार का सामान था, बाईस सौ रुपए का आपने कैश डाउन पेमेंट कर दिया तो अड़सठ रुपए का कर्जा है। तो इस अड़सठ सौ रुपए पर एक महीने का ब्याज लगेगा। ध्यान सुनिएगा, इस अड़सठ सौ रुपए पर एक महीने का ब्याज लगेगा, एक महीने का। आप बोलोगे हाँ जी सर। एक महीने के बाद आपने चौदह सौ रुपए चुका दिया, अड़सठ सौ में से चौदह सौ रुपए चुका दोगे, बचा कितना? चौवन सौ रुपए। अब आपका कर्जा केवल चौवन सौ रुपए बचा। चौवन सौ रुपए पर एक महीने का ब्याज लगेगा। आप बोलोगे हाँ जी सर। फिर उसके एक महीने के बाद आप चौदह सौ रुपए और चुका दोगे, चौवन सौ में से चौदह सौ चुका दोगे, बचा चार हजार। अब केवल चार हजार रुपए पर एक महीने का ब्याज लगेगा। आप बोलोगे हाँ सर। फिर एक महीने के बाद आपने चौदह सौ रुपए और चुका दिया, तो बचा कितना मेरे दोस्तों? छब्बीस सौ। तो यानी कि छब्बीस सौ रुपए पर एक महीने का ब्याज लगेगा। चौदह सौ चौदह सौ की पांच किस्त है साथ यार। सवाल को पढ़ा करो सतीश, हर जगह कैसे आया कैसे आया मत चिल्ला करो गच्छरों की तरह। सवाल भी पढ़ लिया करो, कभी बुद्धि दी है भगवान ने, पूरा रिदम खराब कर दे तो कबाड़ आदमी। तो छब्बीस सौ पे एक महीने का ब्याज लगेगा। फिर एक महीने बाद फिर से चौदह सौ रुपए दे दिया, तो छब्बीस सौ में से चौदह सौ रुपए दे देंगे, बारह सौ रुपए। अब बारह सौ रुपए पर एक महीने का ब्याज लगेगा। अब आखिरी किस्त आप दोगे चौदह सौ रुपए की। अब आपका कर्जा बारह सौ है, बारह सौ रुपए आपका कर्जा है, आप आखिरी किस्त दोगे चौदह सौ की। बोलोगे लाला जी से, लाला जी कर्जा खत्म, बारह सौ कर्जा था, आपने आखिरी किस्त चौदह सौ की दी, यानी कि दो सौ रुपए फालतू दिए, वही दो सौ रुपए आपका ब्याज है। ये भी देख सकते हैं। जिसको ना समझ में आया वो ये देखो कि भाई ये आपने कर्जा लिया, एक महीने के बाद आप अड़सठ सौ चुकाओगे, अड़सठ सौ पे एक महीने तक ब्याज लगेगा। आपके माथे पे कितना कर्जा है? अड़सठ सौ रुपए कर्जा है। एक महीने पर अड़सठ सौ ब्याज लगेगा। एक महीने बाद आप जो है चौदह सौ चुका दोगे तो आप चौवन सौ आपका कर्जा रहेगा। चौवन सौ पे एक महीने का ब्याज लगेगा। मैंने आपको बताया कि सिंपल इंटरेस्ट में प्रिंसिपल माइनस होता है। फिर एक महीने बाद फिर से चौदह सौ चुका दिया, बचा चार चार हजार पे एक महीने ब्याज लगेगा। फिर एक महीने बाद फिर से चौदह सौ चुका दिया, छब्बीस सौ पे एक महीने ब्याज लगेगा। एक महीने बाद फिर चौदह सौ चुका दिया, बारह सौ पे एक महीने का ब्याज लगेगा। फिर आखिरी किस्त जब आप दोगे चौदह सौ की, तुरंत आपका कर्जा रफा दफा होगा। कर्जा आखिरी किस्त से पहले बारह सौ था, बारह सौ पे एक महीने का ब्याज दोगे, बारह सौ पे एक महीने का ब्याज लगेगा। आखिरी किस्त दोगे चौदह सौ की, दो सौ रुपए फालतू दे रहे हो तो आपका दो सौ रुपए ब्याज है। तो मैं कह सकता हूं इन सबको ऐड कर लो, जोड़ लो। आप बोलोगे जी सर कितना आएगा जोड़ने पर, तो ये आएगा मेरे दोस्तों सब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में बीच वाला नंबर चार हजार ही एवरेज है, चार हजार पंजे बीस हजार, तो यानी कि मैं कह सकता हूं बीस हजार रुपए पर ये एक महीने का ब्याज लगा है। अरे बीस हजार रुपए पर एक महीने का ब्याज लगा, अड़सठ सौ पे एक महीने का ब्याज प्लस चौवन सौ पे एक महीने का ब्याज, चार हजार पे एक महीने का ब्याज, छब्बीस सौ पे एक महीने का ब्याज, बारह सौ पे एक महीने का ब्याज, टोटल ऐड करूंगा तो बीस हजार रुपए पर।
एक महीने का ब्याज दो सौ रुपए है। अगर बीस हजार रुपए पर एक महीने का ब्याज दो सौ रुपए, टू हंड्रेड रुपीज, तो बीस हजार रुपए का एक कितना परसेंट होता है? दो सौ एक परसेंट, यानी कि एक महीने का ब्याज वन परसेंट है, तो ईयरली कितना ब्याज होगा? Twelve percent per annum. C option इस सवाल का आंसर है, इसमें कुछ भी दिक्कत नहीं है। अरे भाई चौदह सौ चौदह सौ रुपए की पांच किस्त दी है राकेश, तो आपने कितना पैसा दिया है? सात हजार रुपए। कर्जा आपके ऊपर अड़सठ सौ था, सात हजार रुपए आपने जमा किया तो दो सौ रुपए फालतू, यही तो आपका ब्याज होगा। अड़सठ रुपए आपका कर्जा था, आप हर महीने चौदह सौ रुपए की किस्त दे रहे हो, तो अड़सठ सौ पर एक महीने का ब्याज लगेगा। एक महीने के बाद आपने चौदह सौ रुपए दे दिया, बचा चौवन सौ, चौवन सौ पे एक महीने का ब्याज लगेगा। फिर एक महीने बाद चौदह सौ रुपए दे दिए, चार हजार, चार हजार पे एक महीने का ब्याज लगेगा। फिर एक महीने के बाद चौदह सौ रुपए दे दिए, छब्बीस सौ, छब्बीस सौ पे एक महीने का ब्याज लगेगा। फिर एक महीने बाद चौदह सौ दे दिए, बारह सौ पे एक महीने का ब्याज लगेगा। आखिरी, अब आपका कर्जा बारह सौ, आखिरी किस्त दोगे चौदह सौ की, कर्जा बारह सौ था, चौदह सौ की आखिरी किस्त दी, तो दो सौ रुपए फालतू दिया ना, तो दो सौ रुपए आपने एक्स्ट्रा दिया, वही आपका ब्याज है। पहाड़ में जाओ तुम। तो टोटल हम देखेंगे ये ऐड करने पर आया बीस हजार, तो बीस हजार रुपए पर एक महीने का ब्याज दो सौ रुपए है, जो कि वन परसेंट होता है। बारह महीने का कितना होगा? ट्वेल्व परसेंट पर एनम, ठीक है। और ये आखिरी टाइप था, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये कभी कभार आता है। एक क्वेश्चन मैंने आपको बताया, कठिन वाला मैंने आपको करवा दिया है। ये क्वेश्चन है मेरे प्यारे भाई जो कि आया है इस साल के प्री में, दो हज़ार बाईस प्री में। इसको आप खुद से ट्राई करना।